संभोग से समाधि तक। अध्याय एक। सेक्स, प्रेम का उत्पत्ति। प्रश्न एक, प्रेम क्या है? इसे महसूस करना आसान है, पर प्रेम को व्याख्या करना वास्तव में कठिन है। यदि आप किसी मछली से पूछें कि समुद्र कैसा है, तो मछली यही कहेगी, यह समुद्र है। समुद्र सारे ओर है और बस। लेकिन यदि आप जिद करें, कृपया समुद्र की परिभाषा दें, तो समस्या वास्तव में कठिन हो जाती है। जीवन में सबसे श्रेष्ठ और सुंदर चीजें जी सकती हैं, जानी जा सकती हैं, लेकिन उन्हें व्याख्या करना कठिन है, वर्णन करना कठिन है। मनुष्य की दुर्बलता यह है, पिछले चार पाँच हजार वर्षों से उसने बस बातें की हैं और बातें की हैं, कुछ ऐसी चीज के बारे में जो उसने गंभीरता से जीना चाहिए था, कुछ ऐसी चीज के बारे में जो अंतरंग से प्राप्त होनी चाहिए थी, प्रेम के बारे में। प्रेम पर महान बातें हुई हैं, अनगिनत प्रेम गीत गाए गए हैं और मंदिरों और चर्चों में लगातार भक्तिगीत गुनगुनाए जा रहे हैं। प्रेम के नाम पर कुछ भी नहीं किया जाता है। फिर भी मनुष्य के जीवन में प्रेम के लिए कोई स्थान नहीं है। यदि हम मानव भाषाओं में गहराई से जाएं, तो हमें प्रेम से अधिक असत्य शब्द नहीं मिलेगा। सभी धर्म प्रेम के बारे में बातें करते हैं, लेकिन जो प्रकार का प्रेम सभी जगह पाया जाता है, जो प्रेम ने मनुष्य को किसी वंशज दुर्भाग्य की भांति आच्छादित किया है, वह केवल मनुष्य के जीवन में सभी प्रेम के दरवाजों को बंद करने में सफल हुआ है। लेकिन भीड़ धर्मों के नेताओं की पूजा करती है, उन्हें प्रेम के निर्माताओं के रूप में। उन्होंने प्रेम को गढ़ने का झूठ बोला है, उन्होंने सभी प्रेम की धाराएं बंद कर दी है। इस मामले में पूर्व और पश्चिम, भारत और अमेरिका के बीच कोई मौद्रिक अंतर नहीं है। प्रेम की धारा अब तक मानव में प्रकट नहीं हुई है और हम इसका आरोप मानव पर लगाते हैं। हम कहते हैं कि इसलिए प्रेम विकसित नहीं हुआ है क्योंकि मानव को बिगाड़ा गया है, हमारे जीवन में प्रेम की कोई प्रवाह नहीं है। हम मन को दोषी ठहराते हैं, हम कहते हैं कि मन विषैला है। मन विष नहीं है। जो लोग मन को पतन करते हैं, उन्होंने प्रेम को विषाक्त किया है, उन्होंने प्रेम की वृद्धि को बाधित नहीं किया है। इस दुनिया में कुछ भी विष नहीं है। भगवान के संपूर्ण सृष्टि में कुछ भी बुरा नहीं है, सब कुछ अमृत है। केवल मानव ने इस पूरे प्याले को अमृत से विष में परिणामित किया है और मुख्य अपराधी उसे कहा जा सकता है, उन तकनीकी शिक्षकों, उन तकनीकी संतों और राजनीतिज्ञों को। इस पर विचार करें।
यदि यह बीमारी तुरंत समझी नहीं जाती है, यदि यह तुरंत सही नहीं किया जाता है, तो इसके अब या भविष्य में मानव जीवन में प्रेम की कोई संभावना नहीं है। व्यंग्यपूर्ण बात यह है कि हमने इसके लिए अंधे-अंधे स्रोतों से उन्हीं कारणों को अंधाधुंध स्वीकार किया है जिनका आरोप पहले स्थान पर प्रेम के न उगने के लिए दोषी है। यदि गुमराहकारी सिद्धांतों को शताब्दियों तक बार-बार दोहराया जाता है, तो हम मूल सिद्धांतों के पीछे मौद्रिक दोषों को देखने में असमर्थ हो जाते हैं और तब अंधकार पैदा होता है, क्योंकि मानव इस अस्वाभाविक नियमों के अनुसार वह बन नहीं सकता जैसा कि कहते हैं। हम बस यह स्वीकार करते हैं कि मानव गलत है। प्राचीन काल में मैंने सुना है, एक पंखेवाला प्रतिदिन राजा के महल के पास से गुजरता था। उसने अपने अद्वितीय और आश्चर्यजनक पंखों की बहादुरी की बातें की थी। उसने दावा किया कि ऐसे पंखों को कभी भी किसी ने नहीं देखा था। राजा के पास दुनिया भर से हर प्रकार के पंखों का संग्रह था और इसलिए उसे इस बारे में जानकारी हासिल करने की इच्छा हुई। एक दिन उसने अपने बालकनी पर झुककर इस अद्वितीय पंखों के विक्रेता को देखने के लिए कहा। उसके लिए पंख सामान्य दिखे, लगभग किसी के लायक नहीं, लेकिन उसने फिर भी उस आदमी को ऊपर बुलाया। राजा ने पूछा, इन पंखों की विशेषता क्या है और उनकी कीमत क्या है? पंखेवाला ने कहा, आपकी महारानी, इन्हें ज्यादा खर्च नहीं होता। इन पंखों की गुणवत्ता को ध्यान में रखते हुए मूल्य बहुत कम है, प्रति पंख सौ रुपये। राजा चौंक गए। सौ रुपये? यह पैसा पंख, यह पेनी पंख तो बाजार में कहीं भी उपलब्ध है और तुम सौ रुपये मांग रहे हो। इन पंखों में क्या विशेषता है? आदमी ने कहा, गुणवत्ता। प्रत्येक पंख की गारंटी है कि यह सौ वर्ष तक टिकेगा। सौ वर्षों तक यह स्पॉइल नहीं होगा। इसके रूप में तो यह संभावना है कि यह एक हफ्ते तक टिक सकता है। क्या तुम मुझसे धोखा कर रहे हो? यह सीधा धूर्तता है। और राजा के साथ विक्रेता ने उत्तर दिया, मेरे माध्यम से क्या डरते हो? तुम बहुत अच्छे से जानते हो साहिब कि मैं प्रतिदिन तुम्हारे बालकनी के नीचे चलता हूँ, अपने पंखों की बिक्री करता हूँ। मूल्य है सौ रुपये प्रति पंख, और अगर यह सौ वर्ष तक टिका नहीं तो मैं जिम्मेदार हूँ। हर दिन मैं सड़क पर उपलब्ध हूँ और ऊपर से तुम इस भूमि के शासक हो। मैं तुम्हें धोखा देने की हिम्मत कैसे कर सकता हूँ?
पंख को मांग में खरीद लिया गया। हालांकि राजा ने पंखे वाले पर भरोसा नहीं किया, उसे यह जानने की चाह थी कि आदमी को इस बात का कैसे आधार था कि ऐसा कहने का कारण था। विक्रेता को सात दिन के बाद फिर से प्रस्तुत करने का आदेश दिया गया। मध्यस्थिक तीन दिन में बाहर निकल आया और सप्ताह के अंत से पहले ही पंख पंखों का विक्रेता कभी फिर कभी नहीं आएगा, लेकिन उसके पूरी आश्चर्य से व्यक्ति ने खुद को पेश किया जैसा कि उससे कहा गया था समय पर, सातवें दिन।
राजा पक्का था कि बिखर गया।
आपकी सेवा में आपका महाराज। राजा को बहुत क्रोध आया। तुम दलाल, तुम बेवकूफ, देखो वहां तुम्हारा पंख है, सभी टुकड़ों में बिखरा हुआ है। यह उसकी स्थिति है एक हफ्ते में, और तुमने गारंटी दी थी कि यह सौ वर्ष तक चलेगा। क्या तुम माद या सिर्फ एक सुपर धोखा हो? आदमी विनम्रता से उत्तर दिया, श्रद्धांजलि के साथ, ऐसा प्रतीत होता है कि मेरे साहिब को पता नहीं है कि पंख का उपयोग कैसे करना है। पंख को एक सौ वर्ष तक चलना चाहिए, इसमें गारंटी है। तुमने पंख कैसे किया? राजा ने कहा, मेरी भगवान, अब मुझे यह सीखना होगा कि पंख कैसे करें। कृपया क्रोधित मत होइए। सात दिनों में पंख इस भविष्य में कैसे पहुंचा? तुमने पंख कैसे किया? राजा ने पंख उठाया, दिखाते हुए कि किस प्रकार से कोई पंख करता है। आदमी ने कहा, अब मुझे समझ आया है, तुम ऐसा नहीं करना चाहिए थे। और कौन सा तरीका है? राजा ने पूछा। आदमी ने समझाया, पंख को स्थिर रखो, इसे अपने सामने स्थिर रखें और फिर अपना सिर हिलाएं। पंख एक सौ वर्ष तक टिकेगा। तुम चले जाओगे लेकिन पंख अविनाशी रहेगा। पंख में कुछ गलत नहीं है, तुम्हारे पंख की गलती नहीं है। तुम पंख को स्थिर रखो और अपना सिर हिलाओ। मेरे पंख में कहाँ कोई दोष है? दोष तुम्हारा है, मेरे पंख का नहीं। मानव एक समान दोष के आरोप में है। मानव को देखो, मानव इतना बीमार है, पाँच, छह, दस हजार वर्षों की जमा हुई बीमारी से। बार बार कहा जाता है कि यह मानव है जो गलत है, सांस्कृतिक नहीं। मानव की कचरी हो रही है, फिर भी सांस्कृतिक की सराहना की जाती है। हमारी महान सांस्कृतिक, हमारा महान धर्म, सब कुछ महान है। और इसके फल देखो। कहते हैं मानव गलत है, मानव को अपने आप को बदलना चाहिए, फिर भी कोई उठता नहीं है प्रश्न करने के लिए कि क्या बातें यह नहीं हो सकती कि हमारी सांस्कृतिक और धर्म दस हजार वर्षों तक मानव को प्रेम से भर नहीं सकते हैं, वे गलत मूल्यों पर आधारित है।
और अगर पिछले दस हजार वर्षों में प्रेम विकसित नहीं हुआ है, तो मेरे ख्याल से इस सांस्कृतिक और धर्म के आधार पर कभी भी प्रेमी मानव को देखने की कोई संभावना नहीं है। जो कुछ पिछले दस हजार वर्षों में हासिल नहीं हुआ, वह अगले दस हजार वर्षों में नहीं हो सकता। आज का मानव कल भी वैसा ही होगा। हालांकि शिष्टाचार, सभ्यता और प्रौद्योगिकी की बाहरी छवियां समय-समय पर बदलती रहती हैं, मानव समान है और हमेशा समान रहेगा। हम अपनी सांस्कृतिक और धर्म की समीक्षा के लिए तैयार नहीं हैं, फिर भी हम उनकी तारीफें अपनी आवाज से करते हैं और उनके संतों और संरक्षकों के पैरों को चूमते हैं। हमें यह भी सहमत होने का कोई इरादा नहीं है कि हम वापस देखें, अपने रास्तों और अपने सोचने की दिशा पर विचार करें, यह नहीं देखें कि क्या वे गुमराह कर रहे हैं, यह नहीं देखें कि क्या वे सभी गलत हैं। मुझे कहना है कि आधार दोषपूर्ण है, मूल्य गलत है। सबूत आज के मानव है। अन्य सबूत कौन से हो सकते हैं? अगर हम एक बीज बोते हैं और फल विषाक्त और कड़वा होता है, तो यह सिद्ध करता है कि बीज विषाक्त और कड़वा था। लेकिन यह कठिन है, बेशक, कि एक विशिष्ट बीज से क्या फल मिलेगा यह पूर्वानुमान करना। आप इसे ध्यान से देख सकते हैं, इसे दबा सकते हैं या तोड़ सकते हैं, लेकिन आप निश्चित रूप से नहीं कह सकते कि फल मीठा होगा या नहीं। आपको समय का परीक्षण का इंतजार करना होगा। एक बीज बोएं, एक पौधा उगेगा, वर्षों बीतेंगे, एक पेड़ उगेगा, अपनी शाखाएं आकाश की ओर फैलाएगा, फल लेकर, और तब ही आपको यह पता चलेगा कि वह बोए गए बीज कड़वा था या नहीं। आधुनिक मनुष्य उन बीजों का फल है जो दस हजार वर्ष पहले बोए गए थे और जिन्हें तब से पोषित किया गया है। और वह फल कड़वा है, यह टकराव और कष्ट से भरा हुआ है। लेकिन हम वही लोग हैं जो उन बीजों की प्रशंसा करते हैं और उनसे प्रेम का फूल खिलने की आशा करते हैं। यह नहीं होने वाला है, मैं दोहराता हूँ, क्योंकि किसी भी प्रेम के जन्म की कोई संभावना धार्मिकता द्वारा मार दी गई है। यह संभावना विषाक्त की गई है। मनुष्य में से अधिक प्रेम पक्षियों, जानवरों और पौधों में देखा जा सकता है, जो किसी धर्म या सांस्कृतिक से रहित होते हैं।
प्रेम असभ्य मनुष्यों, पिछड़े लोगों में आज के ताजगी से बहुत अधिक प्रतिभाती है, जिन्हें सोखलाए प्रगतिशील, सांस्कृतिक और सभी तरह के लोगों में प्रेम की उम्मीद है। और ध्यान दें, मूलवासी लोगों के पास विकसित सभा, सांस्कृतिक या धर्म नहीं है। यह क्यों हो रहा है कि मनुष्य प्रगति के साथ साथ ज्यादा ज्यादा प्रेमहीन हो रहा है, जैसा कि वह और भी निर्माणशील, सांस्कृतिक और धार्मिक बन रहा है, मंदिरों और चर्चों के लिए नियमित रूप से प्रार्थना करने के लिए? इसके कुछ कारण हैं और मुझे इन पर चर्चा करनी है। यदि इन्हें समझा जा सकता है तो शाश्वत प्रेम की धारा उग सकती है। लेकिन यह पत्थरों में समाहित है, यह सतह पर नहीं आ सकता है। यह सभी ओर से दीवारों में बंधा हुआ है और गंगा बह नहीं सकती, स्वतंत्र रूप से बह नहीं सकती। प्रेम मनुष्य के भीतर है। यह बाह्य से आयात नहीं है। यह वाणिज्यिक वस्तु नहीं है जो हम बाजार जाते समय खरीदी जाती है। यह जीवन की सुगंध के रूप में है। यह हर किसी के भीतर है। प्रेम की खोज, प्रेम का मनाना, यह सकारात्मक क्रिया नहीं है। यह एक ज्ञात प्रक्रिया नहीं है जिसमें आपको कहीं जाना हो और उसे बाहर लाना हो। एक मूर्तिकार एक पत्थर पर काम कर रहा था। कोई व्यक्ति जो देखने आया था कि एक मूर्ति कैसे बनती है, ने कोई मूर्ति की चेन ही नहीं देखी। उसने केवल एक पत्थर को कुंजी और हथौड़े से यहाँ वहाँ काटते हुए देखा। तुम क्या कर रहे हो? उस आदमी ने पूछा। क्या तुम मूर्ति नहीं बना रहे हो? मैंने देखने आया हूँ कि कैसे मूर्ति बनती है, लेकिन मैं तुम्हें सिर्फ पत्थर को काटते हुए ही देख रहा हूँ। कलाकार ने कहा, मूर्ति पहले से ही भीतर छुपी हुई है। इसे बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। जैसे जैसे इससे जुड़ी अनुपयोगी पत्थर को अलग किया जाएगा, तब मूर्ति खुद को दिखाएगी। मूर्ति बनाई नहीं जाती है, वह खोजी जाती है। यह खोली जाती है, यह प्रकाश में लाई जाती है। प्रेम मनुष्य के भीतर बंद है, इसे केवल मुक्त किया जाना चाहिए। प्रश्न यह नहीं है कि इसे कैसे उत्पन्न किया जाए, बल्कि यह उजागर कैसे किया जाए। हमने खुद को किससे ढूंढा बना रखा है? ऐसा क्या है जो प्रेम को सतह पर नहीं आने देता है? किसी चिकित्सक से स्वास्थ्य के बारे में पूछें। यह बहुत अजीब है, लेकिन दुनिया के कोई भी डॉक्टर आपको स्वास्थ्य क्या है यह नहीं बता सकता है। संपूर्ण चिकित्सा विज्ञान स्वास्थ्य के साथ संलग्न है। क्या इसमें कोई है जो स्वास्थ्य क्या है वह कह सकता है?
यदि आप किसी डॉक्टर से पूछें तो वह कहेगा कि उसके पास केवल यह कहने की क्षमता है कि जब बीमारी नहीं होती है, तब स्वास्थ्य क्या है। यह इसका कारण है कि स्वास्थ्य मनुष्य के भीतर छुपा हुआ है। स्वास्थ्य मनुष्य की परिभाषा है, इसलिए इसे परिभाषित किया जा सकता है।
वो बाह्य से आता के परे है।
स्वास्थ्य भीतर से आता है, इसलिए इसे परिभाषित नहीं किया जा सकता है। स्वास्थ्य परिभाषा को चुनौती देता है। हम केवल यह कह सकते हैं कि बीमारी की अभावशीलता स्वास्थ्य है। सच्चाई यह है कि स्वास्थ्य को बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है, या तो यह बीमारी द्वारा छुपा हुआ है या यह खुद को प्रकट करता है जब बीमारी दूर होती है या ठीक हो जाती है। स्वास्थ्य हमारे भीतर है। स्वास्थ्य हमारी प्राकृतिक स्वभाव है। प्रेम भी हमारे भीतर है। प्रेम हमारी अंतर्निहित प्राकृतिकता है। मौलिक रूप से मनुष्य से प्रेम बनाने के लिए कहना गलत है। समस्या यह नहीं है कि प्रेम कैसे बनाया जाए, बल्कि यह कैसे जांचा जाए और यह पता किया जाए कि यह अपने आप को प्रकट क्यों नहीं कर पा रहा है। क्या रुकावट है? क्या कठिनाई है? कहाँ है बंधक? यदि कोई बाधाएं नहीं है तो प्रेम प्रकट हो जाएगा। इसे मनाने या मार्गदर्शन की आवश्यकता नहीं है। हर व्यक्ति प्रेम से भरा होता अगर झूठी सांस्कृतिक और क्षतिकारक परंपराओं की रोक न होती। कुछ प्रेम को दबा नहीं सकता है। प्रेम अनिवार्य है। प्रेम हमारी प्राकृतिकता है। गंगा हिमालय से बहती है। यह पानी है, यह बस बहती है, यह किसी पुजारी से समुद्र का मार्ग पूछती नहीं है। क्या आपने कभी एक नदी को एक चौराहे पर खड़ी होकर एक पुलिस वाले से समुद्र का स्थान पूछते हुए देखा है? समुद्र जो भी हो, चाहे वह कितना भी छिपा हो, नदी निश्चित रूप से मार्ग पाएगी। यह अनिवार्य है, उसमें आंतरिक आग्रह है। उसके दिल के दिल में एक अतृप्त इच्छा, एक शक्ति, एक ऊर्जा है। लेकिन मान लीजिए कि मानव द्वारा उसके मार्ग में बाधाएं डाली जाती हैं। मानव द्वारा बनाए गए बंदरों की स्थापना की जाती है। एक नदी प्राकृतिक बाधाओं को पार कर सकती है और तबाही में टूट सकती है। आखिरकार वे उसके लिए बाधाएं नहीं हैं, लेकिन यदि मानव द्वारा बनाई गई बाधाएं उत्पन्न होती हैं, यदि उसके बीच बांध इंजीनियरिंग की जाती है, तो संभावना है कि वह समुद्र तक न पहुंच पाए।
मानव सृष्टि की उत्कृष्ट बुद्धिमत्ता, यदि वह ऐसा निर्णय करता है तो वह एक नदी को समुद्र तक पहुंचने से रोक सकता है। प्राकृतिक रूप से वहाँ एक मौलिक एकता, एक समरसता है। प्राकृतिक बाधाएं, प्राकृतिक प्रतिरोध जो प्राकृतिक में दिखाई देता है, वह ऊर्जा उत्तेजित करने के लिए चुनौती है। वे लातार भूर्ज उत्तेजित करने के लिए सेवा करते हैं जो भीतर छुपा हुआ है। प्राकृतिक में कोई असमंजस्यता नहीं है। जब हम एक बीज बोते हैं तो यह ऐसा दिख सकता है कि बीज के ऊपर का परत उसे दबा रहा है, उसके विकास को बाधित कर रहा है। ऐसा लग सकता है, लेकिन वास्तविकता में वह पृथ्वी की वह परत एक बाधा नहीं है। उस परत के बिना बीज प्रकट नहीं हो सकता। पृथ्वी बीज पर दबाई जाती है ताकि वह प्रसन्न हो सके, विघटित हो सके और खुद को एक पौध में परिणामित कर सके। बाह्य रूप से ऐसा लग सकता है कि मिट्टी बीज को दबा रही है, लेकिन मिट्टी केवल एक दोस्त की जिम्मेदारी निभा रही है। यह एक नैदानिक सर्जरी है। यदि एक बीज पौध में नहीं बढ़ता है तो हम तर्क करते हैं कि मिट्टी उचित नहीं थी, बीज को पर्याप्त पानी नहीं मिला था या उसे पर्याप्त सूर्य प्राप्त नहीं हुआ था। हम बीज को दोषी नहीं मानते हैं। लेकिन यदि किसी के जीवन में फूल नहीं खिलते हैं तो हम कहते हैं कि वह व्यक्ति इसके लिए जिम्मेदार है। किसी अधोत्तर खाद की, पानी की कमी की या सूर्य की अभाव की कोई सोच नहीं करती, व्यक्ति को बुरा कहा जाता है। और इस प्रकार मनुष्य का पौध असंविकसित रह गया है, अमित्रता द्वारा दबा गया है और फूलदार चरण तक पहुंचने में असमर्थ रहा है। प्राकृतिक समरसता है, लेकिन वह आर्टिफिशियलिटी जो मानव ने प्राकृतिकता पर थोपी है, जो उसने उसके बीच यात्रा को इंजीनियरिंग किया है और जो उसने जीवन के प्रवाह में मैकेनिकल यंत्र डाल दी है, वहाँ कई स्थानों पर बाधाएं पैदा हो गई हैं, प्रवाह को रोक दिया है और नदी को दोषी ठहराया जाता है। मनुष्य बुरा है, बीज जहरीला है, वे कहते हैं। मुझे आपका ध्यान इस तथ्य पर खींचना है कि मौलिक रूप से रुकावटें मानवनिर्मित हैं, मानव खुद द्वारा बनाई गई है, अन्यथा प्रेम की नदी स्वतंत्रता से बहकर परमेश्वर के सागर तक पहुंच जाएगी। प्रेम मनुष्य में अंतर्निहित है। यदि इस जागरूकता के साथ रुकावटें हटा दी जाएं, तो प्रेम बह सकता है। फिर प्रेम परमेश्वर को छूने, उच्चतम को छूने के लिए उठ सकता है। ये मानवनिर्मित रुकावटें क्या है?
सबसे स्पष्ट बाधा सेक्स और उत्साह के प्रति हुई है। यह रुकावट ने मनुष्य में प्रेम के जन्म की संभावना को नष्ट कर दिया है। सीधा सत्य है कि सेक्स प्रेम की शुरुआत है। सेक्स प्रेम के प्रवास की शुरुआत है। प्रेम की गंगा का उत्पत्ति स्थान गंगोत्री है सेक्स, उत्साह और प्रत्येक को इसके शत्रु की भावना है। प्रत्येक सांस्कृतिक, प्रत्येक धर्म, प्रत्येक गुरु, प्रत्येक दृष्टा ने इस गंगोत्री, इस स्रोत को आक्रमण किया है और नदी बंद रही है। शोर शराबा हमेशा यही रहा है, सेक्स पाप है, सेक्स अधार्मिक है, सेक्स विष है, लेकिन हम कभी नहीं समझ पाते कि अंत में यह सेक्स ऊर्जा ही है जो स्वयं को प्रेम की आंतरिक सागर तक यात्रा करती है और पहुंचती है। प्रेम सेक्स ऊर्जा का परिणाम है। प्रेम का फूलना सेक्स के बीच से होता है। कोयले को देखते हुए आपको कभी नहीं लगेगा कि कोयला परिवर्तित होने पर ही हीरे बनता है। कोयले के एक ढेर में तत्व ही हीरे में होते हैं। मौलिक रूप से उनमें कोई मौद्रिक अंतर नहीं है। हजारों वर्षों की प्रक्रिया के माध्यम से कोयला हीरे में परिणाम होता है, लेकिन कोयला महत्वपूर्ण माना नहीं जाता है। जब कोयला को एक घर में रखा जाता है तो यह एक ऐसे स्थान पर रखा जाता है जिसे मेहमान देख नहीं सकते हैं, जबकि हीरे गर्दन या छाती पर पहने जाते हैं ताकि सभी उन्हें देख सकें। हीरे और कोयले समान हैं, ये एक ही तत्व के एक यात्रा के दो बिंदु हैं। यदि आप कोयले के खिलाफ हैं, क्योंकि पहली नज़र में इसके अलावा कुछ नहीं है, तो उसके हीरे में परिणाम होने की संभावना सिर्फ तब समाप्त होती है। कोयला खुद ही हीरे में परिणाम हो सकता था, लेकिन हम कोयले से नफरत करते हैं और इसलिए किसी प्रकार की कोई प्रगति की संभावना समाप्त हो जाती है। केवल सेक्स की ऊर्जा ही प्रेम में फूल सकती है, लेकिन प्रत्येक मानव के महान विचार को सहित इसके खिलाफ है। यह प्रतिरोध बीज को अंकुरित होने की अनुमति नहीं देगा और प्रेम का महल नींव पर नष्ट हो जाएगा। सेक्स के प्रति दुश्मनी ने प्रेम की संभावना को नष्ट कर दिया है और इसलिए कोयला हीरे में परिणाम होने की अशक्त है। मौलिक भ्रमितियों के कारण किसी को भी सेक्स को स्वीकृत करने, उसे विकसित करने और उसे परिणामित करने के चरणों से गुजरने की आवश्यकता महसूस नहीं होती। हम उसके शत्रु हैं जिससे हम विरोध करते हैं, जिसके साथ हम लगातार युद्ध करते हैं।
मनुष्य और उसकी ऊर्जा के बीच एक कलहा उस पर थोपा गया है। मनुष्य से कहा गया है कि उसके सेक्स ऊर्जा के खिलाफ लड़ना है, अपनी सेक्स ऊर्जा के खिलाफ उसके खिलाफ लड़ो, मनुष्य को कहा जाता है।
मन विष है, इसलिए होना है।
मन मनुष्य में है और सेक्स भी उसमें है, फिर भी मनुष्य से आंतरिक विरोधों से मुक्त होने की आशा है। उससे उम्मीद है कि उसे समरस रहना है, उसे लड़ना है और सुधारना है भी। ऐसे ही उसके नेताओं की शिक्षाएं हैं। एक ओर वे उसे पागल कर देते हैं और दूसरी ओर वे उसे उपचार के लिए मान्यता देने के लिए मान्यता प्रदान करते हैं। वे बीमारों का इलाज करने के लिए अस्पताल बनाते हैं और उसके बाद वे उसे बीमार करने के लिए जीन फैलाते हैं। एक और महत्वपूर्ण विचार यह है कि मनुष्य को सेक्स से अलग नहीं किया जा सकता है। सेक्स उसका प्राथमिक बिंदु है, उसका जन्म इससे हुआ है। ईश्वर ने सेक्स की ऊर्जा को सृष्टि की शुरुआत का बिंदु बना दिया है और महान व्यक्तियां उसे पापी ठहराती हैं जो ईश्वर स्वयं पाप नहीं मानता है। अगर ईश्वर सेक्स को पाप मानता है तो इस दुनिया में ईश्वर से बड़ा पापी कोई नहीं है, इस ब्रह्मांड में कोई नहीं है। क्या आपने कभी नहीं महसूस किया है कि एक फूल का खिलना उत्साह का अभिव्यक्ति है, कि यह एक लैंगिक क्रिया है? मोर पूरे जज्बे के साथ नृत्य करता है, कोई कवि उसके लिए एक गाना गाएगा, एक संत भी आनंद से भर जाएगा, लेकिन क्या वे यह नहीं जानते हैं कि नृत्य भी यह साबित करता है कि यह मुख्य रूप से एक लैंगिक क्रिया है, यह पहले और सबसे अधिक एक लैंगिक क्रिया है। मोर अपने प्रिय को, अपने साथी को बुला रहा है। पपीहा गा रहा है, कोयल गा रही है, एक लड़का किशोर हो गया है, एक लड़की महिला बन रही है। ये सब क्या है? यह कौन सा खेल है, कौन सा लीला है? ये सभी प्रेम, यौन ऊर्जा के सूचक हैं। प्रेम की ये प्रतिष्ठानित अभिव्यक्तियां यौन के परिणामस्वरूप है, ऊर्जा से भरपूर है, यौन को स्वीकृति दे रही है। एक पूरे जीवन भर प्रेम के सभी क्रियाएं, प्रेम की सभी दृष्टिकोण और इच्छाएं प्राथमिक यौन ऊर्जा की फूलिंग्स हैं। धर्म और सांस्कृतिक मनुष्य के मन में यौन के खिलाफ जहर डालते हैं। वे संघर्ष, युद्ध बनाते हैं। वे मनुष्य को अपनी खुद की प्राथमिक ऊर्जा के खिलाफ युद्ध में लगा देते हैं और इसलिए मन दुर्बल, भद्दा, कठोर, प्रेमरहित और शून्य से भरा हो गया है।
यौन के साथ दोष नहीं, दोस्ती करनी चाहिए। यौन को शुद्धतम ऊंचाइयों तक पहुंचाया जाना चाहिए। जब एक नए विवाहित जोड़े को आशीर्वाद देते समय एक तपस्वी ने दुल्हन से कहा, तुम्हारे दस बच्चों की माँ बनो और अंत में तुम्हारे पति को तुम्हारा ग्यारहवां बच्चा बना दो। यदि उत्साह परिणाम होता है तो पति माँ बन सकता है, यदि ललक पार की जाती है तो यौन प्रेम बन सकता है। केवल यौन ऊर्जा ही प्रेम की शक्ति में फूल सकती है। लेकिन हमने मनुष्य को यौन के प्रति विरोध से भर दिया है और नतीजा है कि प्रेम नहीं खिला है। जो बाद में आता है, आने वाले का रूप, उसे केवल यौन की स्वीकृति से ही संभावित किया जा सकता है। प्रेम का धारा मजबूत विरोध के कारण नहीं टूट सकती है। यौन दूसरी ओर अंदर चुरुलाता रहता है और मन की चेतना यौनता के साथ उलझी रहती है। मनवचन में सेक्स का सामर्थ्य और बढ़ रहा है। हमारे गाने, कविताएं, चित्रकलाएं और लगभग हमारे मंदिरों में सभी प्रतिमाएं सेक्स के चारों ओर केंद्रित हैं, क्योंकि हमारे मन भी सेक्स के धुरी पर घूमता है। दुनिया में कोई भी पशु मनुष्य की तरह सेक्सुअल नहीं है। मनुष्य हर जगह यौन है, जागते रहते हैं या सोते रहते हैं, अपने तौर तरीकों में और अपने शिष्टाचार में भी। प्रत्येक क्षण मनुष्य को सेक्स से परेशानी हो रही है। इस सेक्स के खिलाफ इस शत्रुता, इस विरोध और दबाव के कारण मनुष्य अंदर से क्षीण हो रहा है। वह कभी भी उससे स्वतंत्र नहीं हो सकता जो उसके जीवन की सीधी जड़ है, और इस स्थिति के लगातार आंतरिक संघर्ष के कारण उसका संपूर्ण अस्तित्व न्यूरोटिक हो गया है। वह बीमार है। जो कुटिल यौनता जो मनवचन में इतनी स्पष्ट है, उसका दोष उसके इस तथाकथित नेता और संतों का है, इसका उन्हें आरोप है। जब तक मनुष्य इसे इस प्रकार के शिक्षकों, नैतिकतावादियों और धार्मिक नेताओं से मुक्त नहीं होता और उनके नकली उपदेशों से, उसमें प्रेम का समर्थन होने की संभावना शून्य है। मैं एक किस्से को याद करता हूँ। एक रविवार को एक गरीब किसान अपने घर छोड़ रहा था और द्वार पर उसने उसे देखा जो उसको देखने आया था। किसान ने कहा, स्वागत है, लेकिन इतने सालों तक तुम कहाँ थे? आओ देखो, मैंने कुछ दोस्तों से मिलने का वादा किया है और इस यात्रा को टालना मुश्किल होगा, इसलिए कृपया मेरे घर में आराम करो। मैं एक घंटे या इससे भी जल्दी लौटूंगा। हम जल्दी मिलेंगे और हमें एक लंबी बातचीत करने का समय मिलेगा। दोस्त ने कहा, ओह नहीं, क्या यह बेहतर नहीं होगा कि मैं तुम्हारे साथ ही आऊं? तुम्हारे कपड़े बहुत गंदे हैं।
अगर तुम मुझे कुछ ताजगी दे सकते हो तो मैं बदल लूंगा और तुम्हारे साथ आऊं। कुछ समय पहले राजा ने किसान को कुछ मूल्यवान कपड़े दिए थे और किसान ने उन्हें किसी बड़े अवसर के लिए संग्रहित किया था। उसने खुशी खुशी उन्हें बाहर निकाल लिया। उसका दोस्त ने मूल्यवान कोट, टर्बन, धोती और सुंदर जूते पहने। उसने राजा की तरह दिखाई दी। अपने दोस्त को देखकर किसान थोड़ी सी ईर्ष्या महसूस कर रहा था। तुलना में वह सेवक की तरह दिखाई देता था। उसने सोचना शुरू किया कि क्या उसने अपने सबसे अच्छे कपड़े देने में कोई गलती कर दी है और उसने अपने आत्मविश्वास में कमी महसूस करना शुरू किया। अब सभी लोग उसके दोस्त को देखेंगे, उसने सोचा, और वह एक सेवक की तरह दिखेगा, एक सेवक की तरह। उसने अपने मन को उसे एक अच्छे दोस्त और भगवान के एक व्यक्ति के रूप में शांत करने का प्रयास किया। उसने निर्धारित किया कि बड़ी बात है एक ठीक कोट या एक महंगा टर्बन है, लेकिन जितना वह अपने आप को समझाने की कोशिश करता, उतना ही कोट और टर्बन उसके मन में बढ़ते जा रहे थे। रास्ते में हालांकि वे साथ में चल रहे थे, सभी लोग सिर्फ उसके दोस्त को ही देख रहे थे, किसी ने भी किसान को ध्यान नहीं दिया। उसे उदासी महसूस होने लगी। उसने अपने दोस्त के साथ बातचीत की, लेकिन अंदर उसका मन केवल उस कोट और टर्बन की ओर था। वे उस घर पहुंचे जिसे वे दौड़ रहे थे और उसने अपने दोस्त को परिचित किया, यह मेरा दोस्त है, एक बचपन का दोस्त। वह बहुत ही प्यारा आदमी है। और अचानक उसने उच्चारित किया, और कपड़े? वे मेरे हैं। दोस्त हैरान रह गया। उनके मेजबान भी हैरान थे। उसे भी एहसास हुआ कि टिप्पणी अनावश्यक थी, लेकिन फिर तो बहुत देर हो चुकी थी। उसने अपनी भूल का अफसोस किया और अपने आत्मा को दोषित किया। घर से बाहर निकलते समय उसने अपने दोस्त से क्षमा मांगी। दोस्त ने कहा, मैं चौंक गया था। तुम ऐसा कैसे कह सकते हो?
किसान ने कहा, माफ करो।
यह सिर्फ मेरी जीभ थी। मैंने गलती की। लेकिन जीभ कभी झूठ नहीं बोलती। शब्द हमेशा किसी के मन में कुछ होने पर ही बाहर आते हैं। जीभ कभी भी गलती नहीं करती। उसने कहा, मुझे माफ करें। ऐसा कैसे कुछ कहा गया, मुझे नहीं पता, लेकिन उसे अच्छी तरह पता था कि यह विचार उसके मन से उभरा था। वे एक और दोस्त के घर की ओर बढ़े। अब उसने पक्का निर्णय लिया था कि वह कपड़े अपने नहीं हैं। उसने अपने मन को सजग बना लिया था।
जब तक वे द्वार तक पहुंचे थे, उसने यह निर्वाचन किया था कि वह कपड़े अपने नहीं कहेगा। वह गरीब आदमी नहीं जानता था कि जितना वह निर्धारित करता था कि उसे कुछ नहीं कहना चाहिए, उसका आंतरिक जागरूकता कि कपड़े उसके हैं, वही और मजबूत हो जाता था। इसके अलावा ऐसे कौन से पक्के निर्णय होते हैं? जब एक आदमी एक पक्का निर्णय करता है, जैसे कि ब्रह्मचर्य का व्रत लेना, इसका अर्थ है कि उसकी यौनता अंदर से बेहद प्रयासपूर्वक दबा रही है। अगर एक आदमी निर्धारित करता है कि वह कम खाएगा या आज से उपवास करेगा, तो इसका अर्थ है कि उसकी और ज्यादा खाने की एक गहरी इच्छा है। ऐसे प्रयास से अंतर्निर्देशी संघर्ष होने का निश्चित है। हम वही हैं जो हमारी कमजोरियां हैं, लेकिन हम उन्हें नियंत्रित करने का निर्णय करते हैं, हम उनके खिलाफ लड़ने का निर्णय करते हैं और स्वाभाविक रूप से यह अवचेतन संघर्ष का कारण बन जाता है। इसलिए अपने आत्मसंघर्ष में रत हमारा किसान घर में गया। उसने बहुत सावधानी से शुरू किया, वह मेरा दोस्त है, लेकिन उसने देखा कि कोई भी उस पर ध्यान नहीं दे रहा था, कि सभी उसके दोस्त और उसके कपड़ों की ओर आश्चर्य से देख रहे थे, और उस पर हमला हुआ, वह मेरी कोट है और मेरा टर्बन। लेकिन फिर उसने अपने आप को याद दिलाया कि कपड़ों के बारे में बात नहीं करनी चाहिए। उसने ऐसा निर्णय लिया था। हर किसी के पास किसी भी प्रकार के कपड़े होते हैं, गरीब हो या धनी। यह एक छोटी सी बात है, उसने अपने आप को समझाया। लेकिन कपड़े उसकी आंखों के सामने एक पेंडुलम की भांति हिल रहे थे, एक तरफ से दूसरी तरफ, एक तरफ से दूसरी तरफ। उसने परिचय को फिर से शुरू किया, वह मेरा दोस्त है, एक बचपन का दोस्त, एक बहुत ही बढ़िया आदमी। और कपड़े वे उसके हैं और मेरे नहीं। लोग हैरान थे। उन्होंने पहले कभी ऐसा परिचय नहीं सुना था, कपड़े उसके हैं और मेरे नहीं। जब वे बाहर निकले, उसने फिर से कई बार माफी मांगी। एक बड़ी भूल उसने स्वीकार किया। अब उसको यह समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। कपड़ों ने मुझ पर इस प्रकार का काबू पहले कभी नहीं किया था। हे भगवान, मेरे साथ क्या हो गया है? उसके साथ क्या हो गया था? यह दो खिनीय सत्य है कि उस तकनीक ने जिस तरह से उस पर कार्य किया था, वह भगवान भी अगर प्रयास करते तो कपड़े भी उस पर कब्जा करते।
दोस्त, जो अब काफी रूढ़िवादी था, ने कहा कि वह उसके साथ और आगे नहीं जाएगा। किसान ने उसकी बाह पकड़ी और कहा, कृपया ऐसा मत करो। मैं जीवन भर अपने एक दोस्त के साथ इतना खराब संगीत करने पर दुखी हो जाऊंगा। मैं शपथ खाता हूँ कि मैं कभी भी कपड़ों का चर्चा नहीं करूंगा। मेरे पूरे दिल से मैं शपथ खाता हूँ कि मैं कभी भी कपड़ों का चर्चा नहीं करूंगा। लेकिन हमें हमेशा सावधान रहना चाहिए उन लोगों के प्रति जो शपथ खाते हैं, क्योंकि किसी चीज को निश्चित करने पर कुछ बहुत गहरा संलिप्त होता है। एक निर्णय को सताने वाला भावनात्मक मन के द्वारा बनाया जाता है और जिस चीज के खिलाफ निर्णय किया गया है वह सुभमन दिमाग के अंधकार में बना रहता है। अगर दिमाग को दस हिस्सों में बांटा जाए तो निर्णय करने वाला सिर्फ एक हिस्सा, ऊपरी हिस्सा होगा, बाकी नौ हिस्से उसके खिलाफ होंगे। ब्रह्मचर्य का आदान प्रदान उदाहरण के लिए एक हिस्सा दिमाग ने निर्णय किया है, जबकि दिमाग के बाकी हिस्से यौन भावना के लिए पागल हैं, जबकि शेष भगवान ने मनुष्य में रोपित किया है। लेकिन इस मौके पर जैसा कि हो सकता है, इसे छोड़ दें।
वे तीसरे दोस्त के घर गए।
किसान ने खुद को कड़ी से कड़ी मेहनत करने के लिए बाधित किया। सीमित लोगों से होशियार रहना बहुत खतरनाक होता है, क्योंकि उनके अंदर एक जीवा जल रहा है। बाहर से वे कठिन और संयमपूर्ण होते हैं, जबकि उनकी विरोधी होने की इच्छा उनके अंदर बहुत तंगे हुए है। कृपया ध्यान दें, जो कुछ भी बलपूर्वक किया जाता है वह सदैव न तो सतत हो सकता है और न पूरा हो सकता है, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा तनाव होता है। कभी ना कभी आपको आराम करना होता है, कभी ना कभी आपको विश्राम करना होता है। आप कितनी देर तक अपने मुट्ठी को कसे रख सकते हैं? 24 घंटे। जितना ज्यादा आप इसे कसेंगे, उतनी ही यह थकेगा और उतनी ही तेजी से यह खुल जाएगा। अधिक काम करें और आप और भी जल्दी थक जाएंगे। किसी क्रिया का किसी प्रति प्रतिक्रिया हमेशा होती है और यह हमेशा तत्पर होती है। आपका हाथ हमेशा खुला रह सकता है, लेकिन यह हमेशा मुट्ठी में कड़ा नहीं रह सकता है। जो कुछ भी आपको थका सकता है वह जीवन का प्राकृतिक हिस्सा नहीं हो सकता। कभी भी आप कुछ बलपूर्वक करते हैं, एक विश्राम के दौर का अनिवार्यता होता है। इसलिए जितना कुशल एक साधु है, उतना ही खतरनाक है।
बीस घंटे के व्रत के बाद शास्त्रों के नियमों का पालन करते हुए उसको कम से कम एक घंटे के लिए आराम करना होगा और इस अवधि के दौरान दबी हुई पापों की एक इतनी ऊंचाई होगी कि वह खुद को नरक की गहराई में पाएगा। तो किसान ने खुद को कड़ी से कड़ी मेहनत करने के लिए बाधित किया कि कपड़े के बारे में बात ना करें। अपनी स्थिति की कल्पना करें। अगर आप थोड़े भी धार्मिक हैं तो आप उसके मानसिक स्थिति की कल्पना कर सकते हैं। यदि आपने कभी शपथ खाई है या व्रत लिया है या किसी धार्मिक कारण के लिए खुद को संयमित किया है, है तो आप उसके मानसिक स्थिति को बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं। वे अगले घर में गए। किसान पूरे शरीर से पसीने में थे, उसकी शक्ति उससे बाहर गई थी। दोस्त भी चिंतित था। किसान चिंतितता से बर्फीला था। धीरे धीरे उसने परिचय के हर शब्द को कहा, मिलिए मेरे दोस्त से। वह एक बहुत पुराना दोस्त है। एक बहुत अच्छा आदमी है। एक पल के लिए उसमें हिचकिचाहट थी। अंदर से एक बड़ी धक्का आया। उसने जाना कि वह सिराया गया था। उसने उच्चारित किया, और कपड़े? क्षमा करें, मैं उनके बारे में कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैंने शपथ खाई है कि मैं कपड़े के बारे में कुछ भी नहीं कहूँगा। इस आदमी के साथ जो हुआ, वह पूरे मानवजाति के साथ हुआ है। निंदा के कारण यौनता एक विकार, एक रोग, एक विकृति बन गई है। यह जहरीली हो गई है। बचपन से ही बच्चों को सिखाया जाता है कि यौनता पाप है। एक लड़की बड़ी होती है और एक लड़का बड़ा होता है, किशोरावस्था आती है और उन्हें विवाह किया जाता है, फिर एक यात्रा शुरू होती है जिसमें यौनता पाप है कि ठहराव होती है। भारत में लड़की को यह भी बताया जाता है कि उसका पति भगवान है। वह कैसे उसे पाप में लेने वाले के रूप में श्रद्धांजलि अर्पित कर सकती है। लड़कों को यही सिखाया जाता है, यह तुम्हारी पत्नी है, तुम्हारी संगिनी, तुम्हारी जीवन संगिनी है। शास्त्र कहते हैं कि स्त्री नरक का द्वार है, पाप का कुंज है, और अब लड़का महसूस करता है कि उसके पास जीवन के संगिनी के रूप में एक जीवित राक्षस है। लड़का सोचता है, क्या यह मेरा आधिकारिक हाफ है? एक नरक की दिशा की हुई, पापमुख्य दिशा की हुई दिशा उसके जीवन में कैसी भी समर्थन हो सकता है। पारंपरिक शिक्षाएं पूरे विश्व के विवाहित जीवन को नष्ट कर देती हैं।
जब विवाहित जीवन पूर्वाग्रह से भरा होता है, पूर्णता और प्राकृतिक रूप से आत्मसात होने की क्षमता नहीं होती, तो किसी के पास किसे प्रेम करने की क्षमता है? लेकिन इस चिंताजनक स्थिति को सुधारा जा सकता है। यह मुट्ठीबंद प्रेम को शुद्ध किया जा सकता है। यह प्रेम उत्तम प्रेम के एक गुलाब में खिलने का संभावना है, जो सभी बाधाओं को तोड़ देगा, सभी संघर्षों को हल करेगा और पति-पत्नी को शुद्ध और दैवी आनंद में लपेट लेगा। यह उदात्त प्रेम संभावना है। लेकिन अगर इसे पहले ही कुचला जाता है, यदि इसे दबाया जाता है, यदि इसे जहरीला बना दिया जाता है, तो इसमें क्या उगेगा? यह कैसे सर्वोत्तम प्रेम के गुलाब में खिल सकता है? एक भटकता साधु एक गांव में ठहरा। एक आदमी आया और उससे कहा कि उसे भगवान का अनुभव करना है। साधु ने पूछा, क्या तुमने कभी किसी से प्रेम किया है? नहीं, मैं ऐसे भूतकालिक चीज में दोबारा दीप्त होने का अपराधी नहीं हूँ, आदमी ने जवाब दिया। मैंने कभी इतना नीचा गिरना नहीं किया है, मुझे भगवान का अनुभव करना है। साधु ने फिर पूछा, क्या तुमने कभी प्रेम के दर्द महसूस किया है? खोजी ने सुधारी हुई भावना से कहा, मैं सच कह रहा हूँ। यह गरीब आदमी ईमानदारी से बात कर रहा था। धर्म क्षेत्र में प्रेम किया जाना एक अक्षमता है। उसे यकीन था कि यदि उसने किसी से प्रेम किया होता तो साधु ने उससे कहा होता कि वह तुरंत उस प्रेम से मुक्त हो जाए, उस आसक्ति से मुक्त हो जाए और अपने मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए सभी लोकार्पणों को छोड़ दे। तो यदि उसने किसी से प्रेम किया होता तो उसने यही उत्तर देना चाहिए। कहाँ मिलेगा एक ऐसा व्यक्ति जो कभी भी थोड़ी सी प्रेम नहीं किया है? साधु ने तीसरी बार पूछा, कुछ कहो, ध्यान से सोचो। थोड़ा सा प्रेम किसी के लिए, किसी के लिए भी नहीं? क्या तुमने किसी एक व्यक्ति को भी थोड़ा सा प्रेम नहीं किया है?
आदमी ने कहा, क्षमा करें।
लेकिन आप एक ही सवाल पर क्यों बार-बार चर्चा करते हैं? मैं प्रेम को दस फीट के छड़ी से छूना नहीं चाहूंगा। मुझे आत्मसाक्षात्कार प्राप्त करना है। मुझे भगवानता चाहिए। इस पर तपस्वी ने कहा, तो कृपया मुझे क्षमा करें, कृपया किसी और से संपर्क करें। मेरे अनुभव के अनुसार अगर आपने किसी से प्रेम किया होता, किसी से भी, अगर आपने प्रेम का एक झलक भी देखा होता, तो मैं इसे बढ़ाने में मदद कर सकता था, इसे बढ़ाने में मदद कर सकता था, शायद भगवान तक पहुंचाने में मदद कर सकता था। लेकिन अगर आपने कभी प्रेम नहीं किया तो आप में कुछ नहीं है, आप में एक पेड़ बनने के लिए कोई बीज नहीं है।
जाकर किसी और से पूछिए। मेरे दोस्त, प्रेम की अभाव में मैं किसी भी दिशा का कोई अवसर नहीं देखता हूँ। उसी तरह पति और पत्नी के बीच प्रेम न होने पर अगर आपको लगता है कि जो पति अपनी पत्नी से प्रेम नहीं करता है वह अपने बच्चों से प्रेम कर सकता है, तो आप दुखी भ्रांति में हैं। पत्नी केवल उसी मात्रा में अपने पति से प्रेम कर सकेगी जितना कि वह अपने पति से प्रेम करती है, क्योंकि बच्चा उसके पति का परिचायक है। लेकिन अगर पति के लिए प्रेम नहीं है तो बच्चे के लिए प्रेम कैसे हो सकता है? और अगर पुत्र को प्रेम नहीं मिलता है, अगर उसका पोषण और पालन पोषण प्रेम के साथ नहीं होता है, तो आप उम्मीद करते हैं कि वह अपने माता-पिता से प्रेम करेगा। एक परिवार जीवन का एक एकाधिकारिक हिस्सा है। दुनिया खुद में एक बड़े परिवार की तरह है। लेकिन इस यौन निंदन के लाख कारणों से परिवार जीवन को विषाक्त कर दिया गया है। और हम रोते हैं कि प्रेम कहीं भी नहीं मिलता है। इस परिस्थिति में आप कहाँ से प्रेम की उम्मीद करते हैं? सभी कहते हैं कि उन्हें प्रेम है। माँ, पत्नी, बेटे, भाई, बहन, दोस्त सभी कहते हैं कि उनमें प्रेम है। लेकिन यदि आप जीवन को उसकी पूर्णता में देखते हैं तो जीवन में कहीं भी प्रेम प्रतीत नहीं होता। यदि इतने सारे लोग प्रेम से भरे होते हैं तो प्रेम की बौछार होनी चाहिए। एक बगीचा फूलों से भरा होना चाहिए और और भी फूलों से भरा होना चाहिए। अगर प्रत्येक घर में प्रेम की एक दीपक होता तो इस दुनिया में कितना प्रकाश होता। लेकिन बजाय इसके हमें एक असहिष्णुता का माहौल मिलता है। इस दुखदाई योजना में प्रेम का एक भी किरण नहीं है। यह स्नोबरी है कि प्रेम हर जगह है, और जब तक हम इस मिथ्या में रमे रहें, सत्य की खोज ही शुरू नहीं हो सकती। यहाँ कोई किसी को प्रेम नहीं करता है, और जब तक प्राकृतिक यौनता को बिना किसी शर्त के स्वीकृति के साथ स्वीकार नहीं किया जाता है, तब तक किसी को किसी से प्रेम नहीं हो सकता है। मैं यह कहना चाहता हूँ, यौनता दिव्य है। यौनता की प्रारंभिक ऊर्जा में भगवान का प्रतिबिंब है। यह स्पष्ट है, यह वह ऊर्जा है जो नए जीवन को उत्पन्न करती है, और यह सबसे बड़ा, सबसे रहस्यमय शक्ति है। इस यौन से द्वेष को समाप्त करें। अगर आप अपने जीवन में प्रेम की बौछार चाहते हैं तो इस यौन से इस संघर्ष को त्यागें। खुशी के साथ यौनता को स्वीकार करें। इसकी पवित्रता को स्वीकार करें। आभारी होकर इसे गले लगाएं और और भी गहराई से इसे अपनाएं। आपको आश्चर्य होगा कि यौनता इतनी पवित्रता को प्रकट कर सकती है। यह आपके स्वीकृति के स्तर के हिसाब से अपनी पवित्रता को प्रकट करेगी।
और जैसी कि आपकी पहुंच में पापी और अभक्त है, वैसी ही कुरूप और पापी होगी वह यौनता जो आपके सामने है। जब कोई पुरुष अपनी पत्नी के पास जाता है, उसको एक पवित्र भाव होना चाहिए, जैसे कि वह मंदिर जा रहा हो। और जब एक पत्नी अपने पति के पास जाती है, तो उसमें वह श्रद्धा भरी होनी चाहिए जो किसी ने ईश्वर के पास जा रहे समय महसूस की होती है। सेक्स के क्षणों में प्रेमी समर्थन से गुजरते हैं और वह चरण बहुत करीब है ईश्वर के मंदिर के, जहां वह रचनात्मक रूप रूप में प्रकट होते हैं। मेरा कल्पना यह है कि मनुष्य ने समाधि की पहली प्रकाशमय झलक को यौन संबंध के अनुभव के दौरान ही प्राप्त किया। केवल संबंध के क्षणों में ही मनुष्य ने अहम प्रेम को इस प्रफंद रूप से महसूस करने की संभावना है, इतना प्रकाशमय आनंद महसूस करने की संभावना है। और जो लोग इस सत्य पर सही दृष्टिकोण में ध्यान देते हैं, जो लोग यौन संबंध के घटित होने की घटना पर ध्यान देते हैं, वे यह निष्कर्ष करते हैं कि समर्थन के क्षणों में मन के विचारों से रिक्त होता है। उस क्षण में सभी विचार बाहर निकल जाते हैं और इस मन की शून्यता, इस रिक्तता, इस शून्य, इस वैक्यूम, मन का शीतलन, यह दिव्य आनंद की बौछार का कारण है। इस रहस्य को इस सीमा तक खोलने के बाद मनुष्य ने और भी गहराई में खोज की। यदि मन को विचारों से मुक्त किया जा सकता है, यदि चेतना के विचार तरंगों को किसी अन्य प्रक्रिया द्वारा शांत किया जा सकता है, तो वह निष्कर्ष करता है, वह पूर्ण आनंद को प्राप्त कर सकता है। और इससे योग की प्रणाली विकसित हुई, इससे ध्यान और प्रार्थना आई। इस नई दृष्टिकोण ने साबित किया कि संबंध के बिना भी चेतना को शांत किया जा सकता है और विचार उबाल सकते हैं। मनुष्य ने खोजा कि एक संबंध के क्रिया के प्रकार के कारण केवल क्षणिक हो सकती है, क्योंकि इसमें ऊर्जा की एक प्रवाह समाप्त होती है। पूर्ण आनंद, पूर्ण प्रेम, जिसमें एक योगी हमेशा है, एक जोड़ी केवल कुछ क्षणों के लिए पहुंचती है, लेकिन मौलिक रूप से उनमें कोई अंतर नहीं है। जिन्होंने कहा कि विषयानंद और ब्रह्मानंद जो अपने इंद्रियों को आनंदित करता है और जो भगवान में आनंदित होता है, वे भाई हैं, उन्होंने एक अनजाने सत्य को कहा है। उन दोनों एक ही गर्भ से आए हैं। एकमात्र अंतर आसमान और पृथ्वी।
इस स्थिति में मैं के बीच है।
आपको पहला सिद्धांत देना चाहता हूँ। यदि आप प्रेम के बारे में मौलिक सत्य जानना चाहते हैं, तो पहली आवश्यकता है कि आप यौनता की पवित्रता को स्वीकार करें। आपको यह स्वीकार करना होगा कि यौनता को भगवान के अस्तित्व की तरह ही एक खुले हृदय के साथ स्वीकृति के साथ स्वीकृति करनी चाहिए।
और जितना आप यौनता को एक खुले हृदय और मन से स्वीकार करते हैं, आप उससे उत्कृष्ट हो जाएंगे। लेकिन जितना आप इसे दबाते हैं, उतना ही आप इससे बंधे जाएंगे, उस किसान की तरह जो अपने कपड़ों के गुलाम बन गया। आपकी स्वीकृति की माप आपकी मुक्ति की माप है। जीवन की पूर्ण स्वीकृति जो जीवन में प्राकृतिक है, जो जीवन में भगवान द्वारा दिया गया है, आपको उच्चतम दैवीय स्तरों तक ले जाएगी, उच्चतम स्तरों तक जो अज्ञेय है, उच्चतम स्तरों तक जो उदात्त है। मैं उस स्वीकृति को दैहिकतावाद कहता हूँ और उस भगवानदिया के प्रति उन विश्वास को मुक्ति का दरवाजा कहता हूँ। मैं उन सिद्धांतों को ब्रह्मवाद कहता हूँ जो मनुष्य को जीवन में और दैहिक योजना में प्राकृतिक रूप से स्वीकृति नहीं करने से रोकते हैं। इसके खिलाफ हो, उसे दबाओ। प्राकृतिक कुरूप है, बुरा है, कामुक है। इसे छोड़ो, उसे छोड़ो, यह सब मेरी समझ में एथिस्म का हिस्सा बनता है। जो नियमों का पाठ पढ़ाते हैं वे एथिस्ट हैं। जीवन को उसके शुद्ध और प्राकृतिक रूप में स्वीकार करे और इसकी पूर्णता पर बढ़े। स्वीकृति खुद आपको उच्चतम स्तरों तक उठाएगी, कदम से कदम मिलाकर। और यही समर्थन यौनता का भी आपको उच्चतम स्तरों तक उठाएगा जो आपने संभालने की कल्पना नहीं की थी। यदि यौनता को कोयला होता है तो एक दिन जरूर आता है जब यह खुद को ही हीरे के रूप में प्रदर्शित करेगा। और यह पहला सिद्धांत है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं जो दूसरा मौलिक बात कहना चाहता हूं वह कुछ है जो अब हमारे अंदर सभी द्वारा कठिन हो गया है, सभी द्वारा नागरिकरण, सांस्कृतिक और धर्म द्वारा। और वह है अहंकार, यह ज्ञान कि मैं हूँ। सेक्स ऊर्जा की प्रकृति उसे प्रेम की दिशा में प्रबोधित करती है, लेकिन मैं की रुकावट ने उसे एक दीवार की तरह घेरा कर दिया है, इसलिए प्रेम बह नहीं सकता। मैं बहुत शक्तिशाली है, बुरे लोगों में भी और अच्छे लोगों में भी, अधर्मी लोगों में भी और पवित्र लोगों में भी। बुरे लोग मैं को कई तरीकों से बता सकते हैं, लेकिन अच्छे लोग भी मैं को बड़ी आवाज से धुनते हैं। उन्हें स्वर्ग जाना है, उन्हें मुक्ति मिलनी चाहिए, उन्होंने संसार का त्याग किया है, उन्होंने मंदिर बनाए हैं, वे पाप नहीं करते, उन्हें यह करना है, उन्हें वह करना है। लेकिन वह मैं, वह मार्गदर्शी संकेत हमेशा मौजूद है।
जितना अधिक किसी का अहंकार है, उतना ही उसके लिए किसी के साथ एक होना कठिन होता है। अहंकार बीच में आता है, मैं अपने आप को प्रतिष्ठित करता है। यह एक दीवार है। यह घोषित करता है, तुम तुम हो और मैं मैं हूँ, और इसलिए यह भी सबसे घने अनुभव लोगों को एक दूसरे के पास नहीं लाता है। शरीर शायद पास हो सकते हैं, लेकिन लोग दूर हैं। तब तक जब इस मैं का अंदर हो, इस दूसरापन की भावना से बचा नहीं जा सकता है। एक दिन सार्त्र ने एक अद्भुत बात कही, दूसरा नर्क है, लेकिन उन्होंने यहाँ तक नहीं समझाया कि दूसरा क्यों नर्क है, या यहाँ तक नहीं समझाया कि दूसरा क्यों दूसरा है। दूसरा इसलिए दूसरा है क्योंकि मैं मैं हूँ, और जब तक मैं मैं हूँ, चारों ओर का दुनिया दूसरा है, अलग और अलग, विभाजित और कोई संबंध नहीं है। जब तक इस अलगाव की भावना है, प्रेम को नहीं जाना जा सकता है। प्रेम एकता का अनुभव है। दीवारों का नष्ट होना दो ऊर्जाओं का मिलन है, वह प्रेम का अनुभव है। प्रेम वह उत्साह है जब दो लोगों के बीच की दीवारें गिरती हैं, जब दो जीवन मिलते हैं, जब दो जीवन एक होते हैं। जब दो लोगों के बीच ऐसी मेलजोल होती है, उसे मैं प्रेम कहता हूँ। और जब यह एक व्यक्ति और जनसमूह के बीच होती है, तो मैं इसे परमेश्वर से संगम कहता हूँ। यदि आप मुझसे ऐसे एक अनुभव में रुचि लेते हैं, ताकि सभी बाधाएं पिघल जाएं, ताकि आध्यात्मिक स्तर पर एक ओस्मोसिस हो, तो वह प्रेम है। और यदि मुझसे और सभी अन्य लोगों के बीच ऐसा एकता हो जाता है और मैं सभी में अपनी पहचान खो देता हूँ, तो वह प्राप्ति, वह मिलान ईश्वर के साथ है, सर्वशक्तिमान के साथ, सर्वज्ञ के साथ, विश्व चेतना के साथ, परम परमेश्वर के साथ, या आप जो कुछ भी कहना चाहें। और इसलिए मैं कहता हूँ कि पहला कदम प्रेम है और आखिरी कदम सर्वोत्तम और अंतिम गंतव्य है। मैं खुद को मिटाना कैसे संभव विघटित नहीं करता, तब तक दूसरा मेरे साथ एक नहीं हो सकता।
जब तक मैं अपने आप को है।
दूसरा मेरे मैं के प्रति एक प्रतिक्रिया के रूप में बनता है। जितना अधिक मैं मैं बोलता हूँ, उतना ही दूसरे का अस्तित्व ताकतवर होता है। दूसरा मैं का प्रतिध्वनि है। और मैं क्या है? क्या आपने कभी शांति से इसके बारे में सोचा है? क्या यह आपके पैर में है या आपके हाथ में, आपके सिर में है या आपके दिल में? या यह सिर्फ अहंकार है? आपका मैं, आपका अहंकार क्या है और कहाँ है?
इसकी भावना तो है, फिर भी किसी विशेष स्थान पर नहीं मिलता। एक पल के लिए शांति से बैठें और उस मैं की खोज करें। आप हैरान हो सकते हैं, लेकिन एक गहरी खोज के बावजूद आप अपने मैं को कहीं भी नहीं पा सकेंगे। जब आप अपने अंदर गहरे से खोजते हैं तो आपको यह एहसास होगा कि कहीं भी मैं नहीं है। इस प्रकार वास्तविकता में आत्मा का सत्य होने पर मैं वहां नहीं है। महान संत नागसेन को सम्राट मालिंद ने अपनी दरबार में आने के लिए बुलवाया था। दूत ने नागसेन के पास जाकर कहा, सन्यासी नागसेन, सम्राट तुम्हें देखना चाहता है। मैं तुम्हें आमंत्रित करने आया हूँ। नागसेन ने कहा, यदि आप चाहें तो मैं आ सकता हूँ, लेकिन क्षमा करें, यहाँ कोई व्यक्ति नागसेन जैसा नहीं है। यह केवल एक नाम है, केवल एक अस्थायी लेबल है। दरबारी ने सम्राट को सूचित किया कि नागसेन एक बहुत अजीब आदमी है। उसने कहा कि वह आएगा, लेकिन उसने कहा कि वहाँ कोई नागसेन नामक आदमी नहीं है। सम्राट चमत्कृत हो गए। नागसेन समय पर रॉयल रथ में पहुंचा और सम्राट ने उसका स्वागत दरवाजे पर किया। सन्यासी नागसेन, मैं तुम्हें स्वागत करता हूँ, उसने चिढ़ाते हुए कहा। इसे सुनकर सन्यासी मुस्कराने लगा। मैं आपके आमंत्रण को नागसेन के रूप में स्वीकार करता हूँ, लेकिन कृपया याद रखें कि यहाँ कोई नागसेन नामक व्यक्ति नहीं है। सम्राट ने कहा, तुम बौद्धिक तौर पर बात कर रहे हो। अगर तुम नहीं हो तो कौन मेरे आमंत्रण को स्वीकार कर रहा है? इस स्वागत का जवाब देने वाला कौन है? नागसेन ने पीछे मुड़कर पूछा, क्या यह वही रथ है जिसमें मैं आया था? हाँ, यह एक ही है। कृपया घोड़े हटा दें। यह हो गया। मुद्रित को इशारा करते हुए सन्यासी ने पूछा, क्या यह रथ है? सम्राट ने कहा, घोड़े को कैसे रथ कहा जा सकता है? सन्यासी की इशारे पर घोड़े ले जाए गए और घोड़ों को बांधने के लिए डंडे हटा दिए गए। क्या ये दंड तुम्हारा रथ है? बिल्कुल नहीं, ये दंड है और रथ नहीं है। सन्यासी ने यही जारी रखते हुए अनेकों को एक के बाद एक हटाने का आदेश दिया और प्रत्येक पूछताछ पर सम्राट को उत्तर देना पड़ा, यह रथ नहीं है। आखिरकार कुछ नहीं बचा। सन्यासी ने पूछा, तुम्हारा रथ अब कहाँ है? हर एक वस्तु को हटाने पर तुमने कहा है यह रथ नहीं है, तो मुझे बताओ अब तुम्हारा रथ कहाँ है?
यह खुलासा सम्राट को हैरान कर दिया। सन्यासी ने जारी रखा, क्या तुम मुझे समझते हो? रथ एक संग्रह था, यह कुछ विशेष चीजों का संग्रह था। रथ का अपना कोई अस्तित्व नहीं था। कृपया अंदर देखो। तुम्हारा अहंकार कहाँ है? तुम्हारा मैं कहाँ है? तुम्हें वह मैं कहीं भी नहीं मिलेगा। यह कई ऊर्जाओं का प्रतिबिंब है, बस इतना ही है। हर अंग अपने आप का प्रत्येक पहलुआ परे विचार करो और फिर सब कुछ एक एक करके हटाओ। अंत में कुछ नहीं बचेगा। प्रेम उस शून्यता से उत्पन्न होता है। वह शून्यता ही ईश्वर है। एक निश्चित गांव में एक आदमी ने एक मछली की दुकान खोली थी जिस पर एक बड़ा साइन लगा था, यहाँ ताजगी से मछली बिकती है। पहले ही दिन एक आदमी दुकान में आया और पढ़ा, यहाँ ताजगी से मछली बिकती है। उसने हंसी की। ताजगी से? क्या कहीं भी फ्रेश मछलियां बिकती हैं? ताजगी लिखने का क्या मतलब है? दुकानदार ने तय किया कि वह सही है। इसके अलावा ताजगी ग्राहकों को स्थायी का अंदाजा देता था। उन्होंने साइन बोर्ड से ताजगी को मिटा दिया। अब बोर्ड पर लिखा था, मछली यहाँ बिकती है। अगले दिन दुकान में एक बूढ़ी औरत आई और उच्च ध्वनि से पढ़ा, मछली यहाँ बिकती है। क्या आप कहीं और भी मछली बेचते हैं? यहाँ को मिटा दिया गया। अब बोर्ड पर लिखा था, मछली बिकती है। तीसरे दिन एक और ग्राहक दुकान में आया और कहा, मछली बिकती है? क्या कोई मछली मुफ्त में देता है? बिकती है को हटा दिया गया। अब बोर्ड पर केवल मछली बची थी। एक बूढ़ा आदमी आया और दुकानदार से कहा, मछली? एक अंधा भी दूर से महसूस कर सकता है कि यहाँ मछली बिकती है। मछली को हटा दिया गया। अब बोर्ड खाली था। एक बड़े से बड़े स्वायत्त व्यक्ति ने पूछा, क्यों एक खाली बोर्ड? बोर्ड भी हटा दिया गया। प्रक्रिया के बाद कुछ भी बचा नहीं, प्रत्येक शब्द को एक एक करके हटा दिया गया था। और जो बचा था वह कुछ नहीं था।
प्रेम केवल शून्यता से थी।
एक शून्य उत्पन्न हो सकता है। केवल एक शून्य दूसरे शून्य के साथ पूरी तरह मिल सकता है। केवल शून्य ही एक दूसरे के साथ पूरी तरह मिल सकता है। नहीं दो व्यक्तियां, बल्कि दो शून्य ही मिल सकते हैं, क्योंकि अब कोई भी बाधा नहीं है। अन्य सभी के पास दीवारें हैं, एक शून्य की कोई नहीं है।
इसलिए दूसरी बात यह है कि प्रेम उत्पन्न होता है जब व्यक्तिगतता लगातार गायब हो जाती है, जब मैं और दूसरा और नहीं होते हैं। फिर जो कुछ भी बचता है वह सब कुछ है, अनंत है, लेकिन कोई मैं नहीं है। उस प्राप्ति के साथ सभी बाधाएं टूट जाती है और हमेशा तैयार गंगा की धारा होती है। हम कुआँ खोदते हैं, पानी पहले से ही अंदर है, कहीं से भी लाया नहीं जाना है। हम बस पृथ्वी और पत्थरों को खोदकर और हटाकर उन्हें बना देते हैं। यह बिल्कुल वही है जिसे हम करते हैं। हम एक शून्यता बनाते हैं ताकि अंदर छिपा पानी एक जगह को मिल सके जिसमें अपना प्रदर्शन कर सके। जो अंदर है वह जगह चाहता है, उसको जगह चाहिए। उसे एक शून्यता की उत्पत्ति है जो उसे नहीं मिल रही है ताकि यह बाहर आ सके, ताकि यह उछल सके। यदि एक कुआँ रेत और पत्थरों से भरा होता है तो हम रेत और पत्थरों को हटाते हैं तो पानी ऊपर की ओर बढ़ेगा। उसी तरह मन प्रेम से भरा है, लेकिन प्रेम को सतह पर उभरने के लिए जगह चाहिए। जब तक आपके हृदय और आत्मा में कह रहे हैं, तब तक आप एक रेत और पत्थरों भरे कुएँ हैं और प्रेम की धारा आप में उबलने का समय नहीं है। मैंने सुना है कि एक समय एक प्राचीन और शानदार पेड़ था जिसकी शाखाएँ आकाश की ओर फैली हुई थी। जब यह फूलने के मोड़ में था तो उसके चारों ओर विभिन्न आकृतियों, रंगों और आकारों की तितलियाँ नृत्य करती थी। जब यह फूले देता था और फलों को बोझ लेता था तो दूर के देशों के पंछी आते थे और उसमें गाते थे। इसकी शाखाएँ बाहर फैलाए गए हाथों की तरह जो भी आते और उसकी छाया में बैठते उन्हें आशीर्वाद देती थी। एक छोटे बच्चे को आने और उसके नीचे खेलने के लिए आना अच्छा लगता था और बड़े पेड़ ने उस छोटे बच्चे के प्रति एक प्रेम विकसित किया। बड़े और छोटे के बीच प्रेम संभव है यदि बड़ा यह जानकर नहीं है कि वह बड़ा है। पेड़ नहीं जानता था कि वह बड़ा है, केवल मनुष्य के पास ऐसा ज्ञान होता है। बड़े का यही स्वाभाविक ध्यान होता है, लेकिन प्रेम के लिए कोई बड़ा या छोटा नहीं होता है। प्रेम किसी भी आसपास आने वाले को आलिंगन करता है। इसलिए पेड़ ने उस छोटे बच्चे के लिए प्रेम विकसित किया जो उसके पास आकर खेलने आता था।
उसकी शाखाएं उच्च थी, लेकिन उसने उन्हें झुकाया और बो दिया ताकि वह उसके फूल छू सके और उसके फलों को तोड़ सके। प्रेम कभी झुकने के लिए हमेशा तैयार होता है, अहंकार कभी झुकने के लिए तैयार नहीं होता है। यदि आप अहंकार के पास जाएं, तो इसकी शाखाएं और भी ऊपर की ओर बढ़ जाएंगी, यह स्टिफ हो जाएगा ताकि आप उसे छू नहीं सकें। खिलवाड़ बच्चा आया और पेड़ ने अपनी शाखाएं झुकाईं। पेड़ बहुत खुश हुआ जब बच्चा ने कुछ फूल तोड़े, उसका संपूर्ण अस्तित्व प्रेम की आनंद से भर गया। प्रेम हमेशा खुश होता है जब वह कुछ देने में सक्षम होता है, अहंकार हमेशा खुश होता है जब वह कुछ लेने में सक्षम होता है। लड़का बड़ा हो गया। कभी-कभी उसने पेड़ के लाभ पर सोता, कभी उसने इसके फल खाए और कभी इसके फूलों की मुकुट पहनकर जंगल के राजा की भांति व्यापार किया। प्रेम के फूल होने पर व्यक्ति राजा की भांति होता है, लेकिन अहंकार के कांटे होने पर वह गरीब और दुखी होता है। छोटे बच्चे को फूलों की मुकुट पहने हुए देखना पेड़ को आनंद से भर गया। वह प्रेम में सारंगी बजाता था, वह हवा में गाता था। लड़का और बड़ा हो गया। कभी-कभी उसने पेड़ की शाखाओं पर चढ़ना शुरू किया ताकि वह उस पर झूल सके। पेड़ ने महसूस किया कि जब लड़का उसकी शाखाओं पर आराम करता है तो उसका बहुत खुश होता है। प्रेम खुश होता है जब यह किसी को सुखद बना सकता है। अहंकार केवल तब खुश होता है जब यह किसी को असुखद बना सकता है। समय के साथ-साथ बच्चे को अन्य कर्तव्यों का बोझ आया। उम्मीदें बढ़ी, उसे परीक्षा देनी थी, उसके साथ बातचीत करने और घूमने के लिए दोस्त थे, इसलिए वह अब अक्सर नहीं आता था। लेकिन पेड़ उसका इंतजार बेहद बेताबी से करता था कि वह आए। यह अपनी आत्मा से कहता था, आ जा, आ जा, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। प्रेम दिनरात प्रतीक्षा करता है और पेड़ इंतजार करता था। जब लड़का नहीं आता तो पेड़ को दुख होता था। प्रेम को दुख होता है जब यह साझा नहीं कर सकता। प्रेम को दुख होता है जब यह कुछ नहीं दे सकता। प्रेम खुश होता है जब यह साझा कर सकता है, जब यह पूरी तरह से आत्मसमर्पण कर सकता है, तब प्रेम सबसे खुश होता है।
जैसे ही वह बड़ा हुआ। लड़।
लड़का पेड़ के पास कम और कम आने लगा। व्यक्ति जो बड़ा होता है, जिसकी महत्वाकांक्षाएं बढ़ती हैं, प्रेम के लिए कम और कम समय निकालता है। लड़का अब सार्थक कार्यों में लिपटा हुआ था। एक दिन जब वह से गुजर रहा था तो पेड़ ने उससे कहा, मैं तुम्हारा इंतजार करता हूँ, लेकिन तुम नहीं आते। मैं तुम्हें रोजाना अपेक्षा करता हूँ। लड़का ने कहा, तुम्हारे पास क्या है?
मैं क्यों तुम्हारे पास आऊं? क्या तुम्हारे पास कोई पैसा है? मैं पैसा ढूंढ रहा हूं। अहंकार हमेशा प्रेरित होता है। केवल अगर कुछ प्राप्त करने का कोई उद्देश्य है तो अहंकार आता है। लेकिन प्रेम अनुभवरहित है। प्रेम अपना ही इनाम है। चौंकी हुई पेड़ ने कहा, तुम तभी आओगे जब मैं कुछ दूंगा, वह जो रोकता है वह प्रेम नहीं है। अहंकार बढ़ता है, लेकिन प्रेम निरपेक्ष रूप से देता है। हमें वह बीमारी नहीं है और हम खुश हैं, पेड़ ने कहा। हम पर फूल खिलते हैं। हमारे ऊपर कई प्रकार के फल होते हैं। हम शीतल छाया प्रदान करते हैं। हम हवा में नृत्य करते हैं और गाने गाते हैं। मासूम पंछी हमारी शाखाओं पर उछलते हैं और चीरपीप करते हैं, हालांकि हमारे पास कोई पैसा नहीं है। जिस दिन हम पैसे के साथ जुड़ जाएंगे, हमें भी तुम दुर्बल मनुष्यों की भांति मंदिर जाना पड़ेगा, शांति प्राप्त करने के लिए, प्रेम प्राप्त करने के लिए, सीखने के लिए। नहीं, हमें पैसे की कोई आवश्यकता नहीं है। लड़का ने कहा, तो मैं तुम्हारे पास क्यों आऊं? मैं पैसे चाहता हूँ। अहंकार पैसे के लिए पूछता है क्योंकि इसको शक्ति की आवश्यकता है। पेड़ ने थोड़ी देर के लिए सोचा और कहा, मेरे प्यारे, कहीं और मत जाओ। मेरे फलों को तोड़ो और उन्हें बेचो। इस तरह तुम्हें पैसे मिलेंगे। लड़का तुरंत उत्साहित हो गया। उसने सभी पेड़ के फल तोड़ लिए, जिनमें से कुछ अपकाचे भी गिरा दिए गए। पेड़ खुश महसूस कर रहा था, हालांकि कुछ ट्विग और शाखाएं टूट गई थी, हालांकि कुछ पत्तियां जमीन पर गिर गई थी। टूटना प्रेम को भी खुश करता है, लेकिन प्राप्ति के बाद भी अहंकार खुश नहीं होता है। अहंकार हमेशा और चाहता है। पेड़ ने नहीं ध्यान दिया कि लड़का ने एक बार भी उसकी ओर धन्यवाद देने के लिए पीछे मुड़ा नहीं था। उसका आभास हो गया था कि लड़का ने उसकी फल तोड़ने और बेचने की पेशकश को स्वीकार करते ही उसे धन्यवाद मिल गया था। लड़का बहुत देर तक नहीं आया। अब उसके पास पैसे थे और वह उन पैसों से और पैसे बना रहा था। उसने पेड़ के बारे में सब कुछ भूल गया था। वर्षों बीत गए। पेड़ उदास था। वह लड़के की वापसी की आकांक्षा करता था, एक मां की तरह जिसके स्तन दूध से भरे होते हैं, लेकिन जिनका बेटा खो गया है।
उसका पूरा अस्तित्व उसके बेटे के लौटने की आकांक्षा के लिए बेताब था। इस पेड़ की आंतरिक क्रिया उसके बेटे के पास आने की आकांक्षा की भांति थी। इसका पूरा अस्तित्व वेदना में था। कई वर्षों बाद अब एक बड़ा होकर लड़का पेड़ के पास आया। पेड़ ने कहा, आओ मेरे बच्चे, आकर मुझसे गले मिलो। आदमी ने कहा, वह संवेदनशीलता बंद करो। वह बचपन की बात थी। मैं अब एक बच्चा नहीं हूँ। अहंकार प्रेम को पागलपन, बच्चों के ख्वाब की भांति देखता है। लेकिन पेड़ ने उसे आमंत्रित किया, आओ मेरी शाखाओं पर झूला लगाओ, आओ नृत्य करो, आओ मेरे साथ खेलो। आदमी ने कहा, सभी इस अव्यर्थ बातों को बंद करो। मुझे एक घर बनाना है। क्या तुम मुझे एक घर दे सकते हो? पेड़ चिल्लाया, एक घर? मेरे पास एक घर नहीं है, घरों में केवल लोग रहते हैं। और क्या आपने उसकी स्थिति को देखा है जब उसे चार दीवारों के बीच कैद किया जाना है? उसके इमारतें जितनी बड़ी होती है, उतना ही छोटा इंसान हो जाता है। हम घरों में नहीं रहते हैं, लेकिन तुम मेरी शाखाओं को काट कर ले सकते हो और फिर शायद तुम एक घर बना सकते हो।
बिना किसी समय बर्बाद किए।
आदमी ने एक कुल्हाड़ी लाई और पेड़ की सारी शाखाएं काट दी। अब पेड़ केवल एक शून्य ट्रंक था। लेकिन प्रेम ऐसी बातों के लिए चिंता नहीं करता यदि उसके अंग भी उसके प्यार के लिए काटे जाएं। प्रेम देना है, प्रेम सदैव देने के लिए तैयार है। आदमी ने पेड़ का आभार भी नहीं किया। उसने अपना घर बना लिया और दिन वर्षों में बदल गए। ट्रंक ने बस और बस रुकने का समय बर्दाश्त किया। यह उसको बुलाना चाहता था, लेकिन उसके पास न तो शाखाएं थी और न पत्तियां जो इसे ताकत दें। हवा बहती रही, लेकिन यह उसे हवा को संदेश देने के लिए भी मना था। और फिर भी इसकी आत्मा में केवल एक ही प्रार्थना गूंथी थी, आ जा, आ जा मेरे प्रिय, आ जा। लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। समय बीत गया और आदमी अब बड़ा हो गया था। एक बार वह पेड़ के पास से गुजर रहा था और वह पेड़ के पास खड़ा हो गया। पेड़ ने पूछा, मैं तुम्हारे लिए क्या और कर सकता हूँ? तुम बहुत बहुत देर के बाद आए हो। बूढ़ा आदमी ने कहा, मैं तुम्हारे लिए क्या और कर सकता हूँ?
मुझे दूर के देशों जाने के लिए और पैसे कमाने के लिए जाना है। मुझे एक नाव चाहिए यात्रा के लिए। पेड़ ने खुशी खुशी कहा, लेकिन इसमें कोई समस्या नहीं है, मेरे प्रिय। मेरी तने को काटो और उससे एक नाव बनाओ। मैं बहुत खुश होऊँगा अगर मैं तुम्हारी सहायता कर सकता हूँ कि तुम दूर के देशों में जाकर पैसे कमा सको। लेकिन कृपया ध्यान रखना, मैं हमेशा तुम्हारा इंतजार करूँगा। आदमी ने एक आरा लाया, तना को काटा और एक नाव बनाई और दूर चला गया। अब पेड़ एक छोटा सा ट्रंक है और यह अपने प्रिय के लौटने का इंतजार करता है। यह इंतजार करता है और इंतजार करता है और इंतजार करता है। आदमी कभी नहीं लौटेगा। अहंकार केवल वहां जाता है जहां कुछ प्राप्त करने के लिए है, और अब पेड़ के पास कुछ भी नहीं है, पूरी तरह से कुछ भी नहीं प्रदान करने के लिए। अहंकार वहां नहीं जाता है जहां कुछ प्राप्त करने के लिए कुछ नहीं है। अहंकार हमेशा एक शैशव भिखारी है, एक निरंतर मांग स्थिति में है, और प्रेम भिक्षा है। प्रेम एक राजा है, एक सम्राट। क्या प्रेम से बड़ा सम्राट है? मैं उस स्टंप के पास एक रात आराम कर रहा था। वह मुझसे बोला, मेरा वह प्रिय मित्र अब तक वापस नहीं आया है। मुझे उसके बारे में बहुत चिंता है कि शायद उसने डूब गया हो या शायद वह खो गया हो। शायद वह उन दूरस्थ देशों में है, कहीं खोया हुआ हो सकता है। शायद वह अब जीवित नहीं है। कैसे कीमती होता कि उसके बारे में कुछ खबरें मिले। तब मैं खुशी खुशी मर सकता हूँ। लेकिन वह मुझे बुला सकता है, भले ही मैं उसको बुला ना सकूं। मेरे पास कुछ भी नहीं रहा है उसको प्रदान करने के लिए, और वह सिर्फ लेने की भाषा समझता है। अहंकार केवल लेने की भाषा समझता है, देने की भाषा प्रेम है। मैं इससे अधिक कुछ नहीं कह सकता, और इससे अधिक कुछ कहने के लिए कुछ नहीं है। यदि जीवन उस पेड़ की तरह बन सकता है जिसने अपनी शाखाओं को इतना फैलाया हो कि सभी लोग उसकी छाया में आश्रय ले सकें, तो हम समझेंगे कि प्रेम क्या है। प्रेम के लिए कोई शास्त्र, कोई चार्ट, कोई कोशिकाएं नहीं है। प्रेम के लिए कोई सिद्धांत नहीं है। मैंने यह सोचा कि मैं प्रेम के बारे में क्या कह सकता हूँ। प्रेम को वर्णन करना इतना कठिन है। प्रेम सिर्फ वहाँ है। आप शायद मेरी आंखों में इसे देख सकते हैं अगर आप उपस्थित होकर मुझमें झांके। मैं यह सोचता हूं कि आप इसे मेरी बाहों में महसूस कर सकते हैं, जैसे कि एक आलिंगन में। प्रेम। प्रेम क्या है?
यदि प्रेम मेरी आंखों में, मेरी बाहों में, मेरे चुप में महसूस नहीं होता है, तो इसे मेरे शब्दों से कभी भी अनुभव नहीं किया जा सकता। मैं आपके सब्रपूर्वक सुनने के लिए कृतज्ञ हूँ। और अंत में मैं सभी में बैठे ईश्वर को नमन करता हूँ। कृपया मेरी श्रद्धांजलि स्वीकार।
चैप्टर दो। करें।
प्रतिबंध से मुक्ति तक। एक सुबह सूर्योदय से पहले एक मछुआरा एक नदी की ओर गया। किनारे पर उसने अपने पैरों के नीचे कुछ महसूस किया और उसे एक छोटी सी बोरी में पत्थरों की एक थैली मिली। उसने थैली को उठाया और अपनी जाल को एक किनारे पर रखकर सूर्योदय का इंतजार करने के लिए किनारे पर बैठ गया। उसने भोर आने का इंतजार किया था ताकि वह अपने दिन का काम शुरू कर सके। उसने आलसी तरीके से थैली से एक पत्थर निकाला और उसे पानी में फेंका। फिर उसने एक और पत्थर फेंका और फिर एक और। कुछ करने के अभाव में उसने एक के बाद एक पत्थर पानी में फेंकते रहे। धीरे धीरे सूरज उगा और रोशनी हो गई। उस समय तक उसने सभी पत्थरों को फेंक दिया था, केवल एक ही बचा हुआ था। आखिरी पत्थर उसकी कई बार से हाथ में था। जब उसने देखा दिनचर्या के समय वह जो कुछ उसके हाथ में था, तो उसका दिल उससे लगभग टूट गया। यह एक रत्न था। अंधकार में उसने पूरी थैली को फेंक दिया था। वह बिना जाने खो बैठा था। पछताया भरा हुआ उसने खुद को शापित किया। उसने रोई और चीखा, दुख से लगभग अपने मन से बाहर था। उसने यह सुनिश्चित रूप से अपने जीवन को समृद्धि से भरने के लिए काफी संन्यासी रूप से रिच कर लिया था, लेकिन अनजाने में और अंधकार में उसने इसे खो दिया था। फिर भी किसी तरह उसे भाग्यशाली माना जा सकता था। अब एक रत्न बचा था, पहले ही उसने इसे फेंक दिया था जब रोशनी आई थी। आमतौर पर अधिकांश लोग उतने ही भाग्यशाली नहीं होते हैं। चारों ओर अंधकार है और समय बीत रहा है। सूरज अभी तक नहीं उगा है और हमने पहले ही सभी जीवन के मूल्यवान रत्नों को बर्बाद कर दिया है। जीवन एक बड़ा रजाखाना है और मनुष्य उससे कुछ नहीं करता है सिवाय इसे फेंकने के। हमने जीवन के महत्व को समझने का समय आने पर हमने उसे बिता दिया है। रहस्य, आनंद, विमुक्ति, स्वर्ग सब खो गया है और किसी का जीवन बिता गया है। आने वाले कुछ दिनों में मेरा इरादा है कि मैं जीवन के रत्नों पर बोलूं, लेकिन लोगों को जो जीवन को पत्थरों की तरह देखते हैं, उन्हें प्रकाशित करना कठिन है।
लोग परेशान हो जाते हैं अगर आप उनका ध्यान इस तथ्य की ओर खींचने की कोशिश करते हैं कि वे जो कुछ फेंक रहे हैं वह रत्न है, पत्थर नहीं। उन्हें इस बारे में बताया गया है नहीं क्योंकि कहा गया है, बल्कि इसलिए क्योंकि उन्हें उनकी अवगुंठन का दिखाया गया है, क्योंकि उन्हें याद दिलाया गया है कि उन्होंने क्या हानि कर दी है। उनकी अहंकार की रूपरेखा आती है, वे गुस्सा करते हैं। जो कुछ अब तक खो चुका है, यदि बचा हुआ जीवन छोटा है, यदि केवल एक पत्थर बचा है, तो भी आपका जीवन बचा सकता है। सीखने के लिए कभी भी देर नहीं होती। सहायता अभी भी संभव है और खासकर सत्य की खोज में कभी भी देर नहीं होती। आत्मविश्वास बनाए रखने के लिए अभी भी कारण है। लेकिन हमारी अज्ञानता और अंधकार में हमने यह स्वीकृत कर लिया है कि जीवन की थैली में कुछ भी नहीं है सिवाय पत्थरों के। कमजोर हृदय लोग सीधे तौर पर सत्य की खोज करने के लिए किसी प्रयास से पहले ही हार मान लेते हैं।
पहले तो मैं उस।
निरंतर हार के अपशक्ति के खतरों को चेतावनी देना चाहता हूँ, इस स्थिति के हार की भ्रांति के खिलाफ। जीवन रेत और पत्थरों का ढेर नहीं है। अगर आपके पास इसे देखने के लिए सही दृष्टि है तो जीवन में कई अच्छाई है। जीवन में आपको ईश्वर तक पहुंचने के लिए सीढ़ी मिलेगी। इस रक्त, मांस और हड्डियों के शरीर के भीतर इन चीजों से अलग कुछ या कोई मौजूद है। इसका शरीर रक्त और हड्डियों से कुछ नहीं करता है, यह अमर है। इसका न आरंभ है और न अंत। बिना आकार यह हम सभी के कोर में है। आपकी अज्ञानता के अंधकार से मैं आपसे कहता हूँ, उस अविनाशी प्रज्वलन के लिए इच्छा करें, लेकिन अमर प्रज्वलन को मृत्यु के धुंधले से छिपा हुआ मानो धूम्र से ओढ़ा हुआ है, इसलिए हम प्रकाश को नहीं देख सकते। हम धूम्र से मिलते हैं और पीछे हट जाते हैं। जो थोड़ा बहादुर होते हैं वे थोड़ी देर के लिए खोजते हैं, लेकिन केवल धूम्र में, और इसलिए वे प्रज्वलन, प्रकाश का स्रोत तक पहुंच नहीं सकते। हम इस धूम्र के परे प्रज्वलन की इस यात्रा कैसे कर सकते हैं? शरीर के अंदर आत्मा की ओर? हम आध्यात्मिक कैसे हो सकते हैं? विश्वबंधु कैसे हो सकते हैं? हम कैसे समझ सकते हैं उस चीज को जो प्राकृतिक रूप में छिपा हुआ है, वह जो प्रकृति में छुपा हुआ है?
मैं इसके बारे में तीन मर्ज में बात करूंगा। पहले तो हमने इतनी पूर्वाग्रहों, उफानता भरे विचारों और बनावटी दर्शनों से खुद को ऐसे ढक लिया है कि हमने नीवे सत्य को देखने की क्षमता से वंचित कर दिया है। बिना जाने, बिना खोजे, बिना किसी उत्सुकता के हमारे पास जीवन के बारे में पहले से तैयार हुए सिद्धांत है। हजारों सालों से हमें सिखाया गया है कि जीवन बेमानी है, कि यह अनार्थक है और दुखमय है। हमें हिप्नोटाइज किया गया है कि हमारा अस्तित्व अनार्थक, बेहुदा, दुखपूर्ण है, कि जीवन को घृणा की जानी चाहिए, उसे अनदेखा करना चाहिए। इस सतत पुनरावृत्ति ने हमें दबाव में रख लिया है जो हमें कुचल रहा है। इसलिए अब हम महसूस करते हैं कि जीवन कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक बड़ी शोर, एक बड़ी हलचल, एक दोह का केंद्र। इस घृणा के कारण ही मनुष्य को सभी आनंद और प्रेम हार गया है। आदमी अब केवल एक अरूपी गोली है, वह एक अशांत सोढ़ा समुद्र है। और यह भी आश्चर्यजनक नहीं है कि इन गलतफहमियों के कारण मनुष्य ने अपने आत्मचिंतन का प्रयास करना बंद कर दिया है। एक भीसा लाइन में सौंदर्य की खोज करने में कौन प्रयास करेगा? और जब किसी को निश्चित रूप से विश्वास है कि जीवन सिर्फ फेंका जाने के लिए, अस्वीकृत किया जाने के लिए बना है, तो उसे मानने में क्या अर्थ है, उसे स्वीकार करने के लिए क्या अर्थ है, उसे शुद्ध करने और सौंदर्यपूर्ण बनाने का? पूरी प्रयास बेकार उस व्यक्ति की तरह है जो रेलवे स्टेशन के एक प्रतीक्षा कक्ष का उपयोग कर रहा है।
हमारी जीवन दृष्टि लगती है।
उसे पता है कि वह वहां केवल कुछ समय के लिए है, कि वह शीघ्र रवाना हो जाएगा। तो प्रतीक्षा कक्ष की कोई महत्वपूर्णता नहीं है, यह पूरी तरह अनदृश्य है। उसने यहाँ वहां कुछ छोड़ दिया, वह थूकता है, उसने इसे गंदा किया, उसे चिंता नहीं है अपने व्यवहार से, बड़े ही कुछ समय बाद वह इसे छोड़ देगा। इसी तरह हम जीवन को एक अस्थायी निवास के रूप में देखते हैं। वर्तमान प्रवृत्ति यह है कि कोई भी पूछे कि जीवन में सत्य और सौंदर्य की खोज करने का क्या कारण है। लेकिन मैं इस बात को महत्वपूर्ण बनाना चाहता हूं कि जीवन समय के साथ खत्म हो जाएगा और फिर जीवन की वास्तविकता से बचा नहीं जा सकता है। हम अपने घरों को बदल सकते हैं, शरीरों को बदल सकते हैं, लेकिन हमारे जीवन का सार अब हमारे साथ रहता है। यह आत्मा है, बड़े अक्षर में। इससे छुटकारा पाने का कोई भी तरीका बिल्कुल नहीं है। हम उसके आधार पर बने हैं जो हम करते हैं।
आखिरकार हमारे कर्म हमें बना देते हैं या हमें बिगाड़ देते हैं। वे हमारे जीवन को बदलते हैं। वे हमारे जीवन को आकार देते हैं और हमारी आत्मा को मोल्ड करते हैं। हम अपने जीवन को कैसे जीते हैं और जो कुछ हम अपने जीवन के साथ करते हैं, वह हमारे भविष्य को रूपित करता है। किसी की जीवन दृष्टि एक की आत्मा का मार्ग दिखाती है। यह कैसे विकसित होगी, यह कौन सी अनजाने रहस्यों को खोलेगी। यदि मनुष्य यह जानता कि उसकी जीवन दृष्टि उसके भविष्य को संगीत बनाती है, तो उसे तुरंत इस दुखद दृष्टिकोण को छोड़ देना चाहिए कि जीवन असंगत है, कि यह निरर्थक और अर्थहीन है। फिर शायद उसे यह भ्रम समझने का मौका मिले कि अस्तित्व का यह विश्वास है कि दोहक से भरा है, कि इसमें कोई योजना नहीं है। फिर शायद उसे यह पता चले कि जो कुछ भी जीवन के खिलाफ है, वह नाम पर जीवन की नकारात्मक शिक्षा दी जाती है।
लेकिन हमें धर्म के अधर्म है।
धर्म का दार्शनिक सिद्धांत हमेशा मृत्युमुखी रहा है, जीवनमुखी नहीं। धर्म यह प्रचारित करता है कि जो जीवन के बाद आता है वह महत्वपूर्ण है, लेकिन जो मौत से पहले होता है उसका कोई महत्व नहीं है। अब तक धर्म ने मौत की पूजा की है, लेकिन जीवन का कोई आदर नहीं किया है। यहाँ कहीं भी जीवन के फूल और फलों की आनंदमय स्वीकृति नहीं मिलती, हर जगह मृत फूलों का कट्टर आसक्ति है। हमारे जीवन मृत फूलों की कब्रों पर महाकाव्य है। धार्मिक विचारधारा का केंद्र सदा ही मौत की दूसरी ओर स्वर्ग, मोक्ष, निर्वाण पर होता रहा है, जैसा कि मौत के बाद क्या होता है, यह मौत से पहले का कोई समर्थन नहीं है। मैं पूछना चाहता हूँ, यदि आप मौत से पहले जो हो रहा है उसके साथ रहने में असमर्थ हैं, तो आप मृत्यु के बाद कैसे सामना कर पाएंगे? यह लगभग असंभव होगा। यदि हम मौत से पहले उन्हें प्राप्त नहीं कर सकते, तो हम कभी भी मौत के बाद के लिए तैयार या योग्य नहीं हो सकते। अपने मौत के लिए तैयारी अपने जीवन के दौरान की जानी चाहिए। यदि मौत के बाद एक और दुनिया है, तो वहाँ भी हमें उन्हें देखना पड़ेगा जो हमने इस जीवन में महसूस किया है। इसके बावजूद कि इसका त्याग करने के बारे में हर बार गीत गाते हैं, इस जीवन के परिणामों से बचा नहीं जा सकता है। मैं कहता हूँ कि कोई भी ईश्वर नहीं है और न ही कोई हो सकता है सिवाय जीवन के खुद। मैं यह भी कहता हूँ कि जीवन को प्यार करना किसी का साधना है, किसी के लिए ईश्वर की ओर की पथ।
सच्चा धर्म जीवन का उपयोग करना है। जीवन में मौजूद अंतिम सत्य को पहचानना पूर्ण मुक्ति प्राप्त करने की पहली शुभ कदम की ओर है। वह जो जीवन को हाथ से छोड़ देता है, वह है जो सब कुछ छोड़ देगा। हालांकि धर्म की प्रवृत्ति बिल्कुल उल्टी है, जीवन को फेंको, संसार को त्यागो। धर्म जीवन का विचार नहीं करता, यह आपको आपके जीवन की मार्गदर्शन में मदद नहीं करता है, यह आपको नहीं बताता है कि आप उसे जिएंगे ही जैसे आप उसे जीते हैं, लेकिन यह कहता है कि यदि आपका जीवन दुखद है तो यह इसलिए है क्योंकि आपकी जीवन दृष्टि अशुद्ध है। जीवन आपको खुशी बरसा सकता है अगर आप उसे जीने का सही तरीका जानते हैं। मैं धर्म को जीवन कला कहता हूँ। धर्म जीवन को कमजोर करने का एक तरीका नहीं है, बल्कि यह अस्तित्व के रहस्यों में गहराई से खोजने के लिए एक माध्यम है। धर्म जीवन से मुंह फेरने का तरीका नहीं है, यह सीधे रूप से जीवन का सामना करना है। धर्म जीवन से भागना नहीं है, धर्म है पूर्णतः जीवन को अपनाना। धर्म है जीवन की पूरी के परिणामस्वरूप आजकल के केवल वृद्ध लोगों में ही धार्मिकता का कोई रुझान दिखता है।
मौलिक गलतफहमियों सत्यापन।
आप केवल ईश्वर के स्थानों में मंदिरों, चर्चों, गुरुद्वारों और मस्जिदों में बूढ़े लोगों को ही देखेंगे। यहाँ तक कि आप वहाँ किसी युवा को नहीं देखेंगे। क्यों? इसका केवल एक ही स्पष्टीकरण है, हमारा धर्म आजकल बढ़ती हुई आयु के लोगों के लिए है, इसका उपयोग मृत्यु के भय से बाधित व्यक्तियों के लिए है, उनके जीवन के अंत में वहाँ के बाद के बारे में चिंतित व्यक्तियों के लिए है। मृत्यु के दर्शन पर आधारित एक धर्म कैसे जीवन को प्रकाशित कर सकता है? पाँच हजार वर्षों के धार्मिक शिक्षण के बावजूद पृथ्वी बुरे से बुरे की ओर धीरे धीरे डूब रही है। इस ग्रह पर मंदिरों, मस्जिदों, चर्चों, पुजारियों, शिक्षकों, संतों और इस प्रकार के अन्य लोगों की कोई कमी नहीं है, लेकिन इसके लोग अब तक धार्मिक नहीं बने हैं। इसका कारण यह है कि धर्म का एक गलत आधार है। जीवन धर्म की जड़ में नहीं है, धर्म मृत्यु पर निर्मित है। धर्म एक जीवंत प्रतीक नहीं है, धर्म एक समाधिस्तंभ है। इस प्रकार के पक्षपाती धर्म हमारे जीवन में कभी भी जीवन नहीं ला सकता। इसका सबसे मौलिक कारण क्या है? इन कुछ दिनों मैं जीवन के धर्म, जीवन के जीवंत विश्वास का चर्चा करूंगा और एक ऐसे तत्व की ओर जो सामान्य व्यक्ति को कभी खोजने के लिए प्रोत्साहित नहीं किया जाता है, न ही उसको बताया जाता है। इतिहास में इस जीवन के मौलिक नियम को धूप में डालने के लिए अधिकतम कुछ किया गया, इस मौलिक सत्य को दबाने के लिए।
और इस गंभीर गलती के परिणामस्वरूप एक सार्वजनिक रोग में बदल गया है। सामान्य आदमी का मौलिक उत्साह क्या है? भगवान? नहीं। आत्मा? नहीं। सत्य? नहीं। मनुष्य की कोर में क्या है? सामान्य आदमी के जीवन में, उस आदमी के जीवन में जो कभी ध्यान नहीं करता, कभी अपनी आत्मा की खोज नहीं करता, कभी धार्मिक यात्रा नहीं करता है कि गहराई में क्या मौलिक इच्छा है? भक्ति? नहीं। प्रार्थना? नहीं। मुक्ति? नहीं। निर्वाण?
यदि हम बिल्कुल नहीं।
सामान्य आदमी में मौलिक इच्छा की तलाश करें, यदि हम इस जीवन के पीछे की शक्ति की खोज करें, तो हम न भक्ति पाएंगे और न ही भगवान, न प्रार्थना और न ज्ञान की प्यास। हम वहां कुछ और पाएंगे, एक ऐसी चीज जो अंधकार में धकेली जा रही है, जिससे कभी सामना सावधानी से नहीं किया जाता, जो कभी मूल्यांकन नहीं किया जाता। और वह क्या है? यदि आप सामान्य आदमी के कोर को विश्लेषण और विश्लेषण करें तो आप क्या पाएंगे? इस समय मनुष्य को अलग रखें। यदि हम पशु या पौधमय राज्य की ओर देखें तो हम किसी भी चीज के कोर में क्या पाएंगे? यदि हम एक पौध की गतिविधि का अध्ययन करें तो हम क्या पाएंगे? उसकी वृद्धि कहाँ ले जा रही है? उसकी सारी ऊर्जा एक नए बीज बनाने की दिशा में है। उसका पूरा अस्तित्व एक नए बीज बनाने में लगा है। पौध क्या कर रहा है? पशु क्या कर रहा है? यदि हम प्राकृतिक गतिविधियों का ध्यान से अध्ययन करें तो हम पाएंगे कि वहां केवल एक प्रक्रिया है, केवल एक समर्पित प्रक्रिया जारी है। और वह प्रक्रिया निरंतर नए और विभिन्न स्वरूपों को बनाने, प्रजनन के नए और विभिन्न आत्मरूपों का निर्माण का है। फूलों में बीज होते हैं, फलों में बीज होते हैं। और बीज का भविष्य क्या है? बीज का भविष्य एक नए पौध, एक नए फूल, एक नए फल, एक नए बीज में बढ़ने के लिए है और इस प्रक्रिया को फिर से दोहराया जाता है। प्रजनन की प्रक्रिया अनंत है। जीवन एक ऐसी शक्ति है जो निरंतर अपने को पुनर्निर्माण कर रही है। जीवन एक रचनात्मकता है, एक स्वयं सृष्टि की प्रक्रिया है। यही मनुष्य के लिए भी सत्य है। और हमने इस प्रक्रिया को कामुकता, सेक्स कहा है। हमने इसे काम भी कहा है। इस नामकरण को नामकरण कहा जा सकता है। यह एक प्रकार की गाली है। और इस अपमान आत्मा भी बिगाड़ दिया है। फिर कामुकता क्या है? पाश्चात्यात्मकता क्या है? वह शक्ति क्या है जिसे सेक्स कहा जाता है?
समय के अनादि से लहरें एक के बाद एक आती रही हैं और किनारे पर टकराती रही हैं। लहरें आती हैं, टूटती हैं और पीछे हटती हैं। फिर से वे तेजी से आती हैं। वे धक्के देती हैं, संघर्ष करती हैं, बिखरती हैं और फिर से पीछे हटती हैं। जीवन में प्रगति की एक आंतरिक इच्छा है आगे बढ़ने की। इन लहरों में एक प्रकार की बेचैनी है और जीवन की लहरों में भी। इसमें कुछ प्राप्त करने के लिए एक निरंतर प्रयास है। लक्ष्य क्या है? इसमें एक बेहद इच्छा है, एक बेहतर स्थिति के लिए, यह उच्चतम ऊंचाइयों तक पहुंचने की उत्सुकता है। इस अनंत ऊर्जा के पीछे जीवन खुद है। जीवन एक अच्छे जीवन के लिए प्रयास कर रहा है। जीवन एक बेहतर अस्तित्व के लिए प्रयास कर रहा है। यह बिल्कुल भी नहीं है केवल कुछ हजार वर्षों की बात है जब मनुष्य पहली बार पृथ्वी पर प्रकट हुआ था। उससे पहले केवल पशु थे और इससे भी कहीं नहीं दिन हुए हैं कि पशु बने। इससे पहले एक समय था जब कोई पशु नहीं थे, जब केवल पौधे थे। न ही पौधों ने इस प्लेनेट पर बहुत दिनों के लिए मौजूद थे। उससे पहले केवल पत्थर, पहाड़, नदियां और समुद्र थे।
और यह पत्थरों, पहाड़ों।
नदियों और समुद्रों का यह संसार बेचैन क्यों था? इसका प्रयास पौधे उत्पन्न करने की दिशा में था और धीरे धीरे, बहुत ही धीरे धीरे पौधे मौजूद हो गए। जीवन शक्ति ने एक नए रूप में प्रकट किया था। फिर पृथ्वी को पौधों से ढा गया। यह जीवन उत्पन्न करना जारी रखता था, यह प्रजनन करता रहता था, फूल खिले और फल बढ़ा। लेकिन पौधे भी बेचैन थे। उन्हें भी खुद से संतुष्ट नहीं था, उनकी आंतरिक इच्छा भी कुछ ऊंचा करने के लिए थी, उन्हें पशुओं और पक्षियों को उत्पन्न करने की आकांक्षा थी। फिर पशु और पक्षियां उत्पन्न हुए और युगों तक इस प्लेनेट को कब्जा किया। लेकिन मनुष्य कहीं भी नहीं था। और फिर भी मनुष्य हमेशा वहां था, पशुओं में अंतर्निहित कवाच को तोड़ने का प्रयास करता हुआ, जन्म होने का प्रयास करता हुआ। फिर उचित समय पर मनुष्य अस्तित्व में प्रवेश किया। अब मनुष्य के बारे में कैसे है? मनुष्य निरंतर नए जीवन उत्पन्न करने के प्रयास में है। और हमने इस प्रवृत्ति को सेक्स कहा है, हमने इसे काम और कामुकता कहा है। लेकिन यह कामुकता का क्या मतलब है?
मौलिक इच्छा नए जीवन उत्पन्न करने की है। जीवन खुद को समाप्त होने की इच्छा नहीं करता। लेकिन यह सब कुछ के लिए है। क्या यह हो सकता है कि मनुष्य अंदर से एक बेहतर मनुष्य खुद के एक उच्चतम रूप को उत्पन्न करने का प्रयास कर रहा है? क्या यह हो सकता है कि जीवन मनुष्य से कहीं बेहतर एक संजीवनी बीज की आशा कर रहा है? नीचे से लेकर औरोबिंदो, पतंजलि से बर्ट्रैंड रसेल तक, सैज ने अपने हृदय की एक छवि को पोषित की है, एक सपना देखा है कि एक उनसे अधिक श्रेष्ठ मनुष्य प्रकट होगा, एक सुपरमैन। उन्होंने यह पूछा है कि कैसे एक और मनुष्य से श्रेष्ठ को पैदा किया जा सकता है। हमने हजारों वर्षों तक प्रजनन की इच्छा को जानबूझकर निंदित किया है। हमने इसे स्वीकार करने की बजाय हमने इसे गाली दी है। हमने इसे सबसे निम्न स्थान पर भेज दिया है। हमने इसे छुपाया और इसे वहाँ नहीं है कहकर बहकाया है, जैसे कि जीवन में इसके लिए कोई स्थान नहीं है, चीजों के योजना में इसके लिए कोई जगह नहीं है। सच यह है कि इस इच्छा से अधिक महत्वपूर्ण कुछ नहीं है और इसे उसकी सही जगह देना चाहिए। मनुष्य ने इसे ढककर और इसे कुचलकर खुद को इससे मुक्त नहीं किया है, बल्कि उसने इसमें और ज्यादा फंसा हुआ है। इस दबाव का परिणाम उम्मीद किए जा रहे परिणाम के विपरीत हुआ है। एक नौसिखिए को साइकिल चलाना सीखने का कला कीजिए। सड़क बड़ी और चौड़ी हो सकती है, लेकिन अगर सड़क के किनारे एक छोटा पत्थर है तो साइकिल चलाने वाला डरेगा कि वह पत्थर से टकराएगा। उसे उस पत्थर से मिलने के चांस में सौ में से एक के खिलाफ है, यहाँ तक कि अंधा आदमी शायद संभावनाओं के अनुसार सुरक्षित से इसके पास जाए, लेकिन अपने भय के कारण राइडर केवल पत्थर को महसूस करता है। पत्थर उसके मन में बड़ा हो जाता है और सड़क उसके लिए गायब हो जाती है। उसका उस पत्थर में मोहित हो जाना, उस पत्थर की ओर खिंचाना और अंत में उसे उसके साथ टक्कर लगा देना। सड़क बड़ी और चौड़ी थी तो इस आदमी को ऐसा हादसा कैसे हुआ? मनोविज्ञानी कुए कहते हैं कि सामान्य दिमाग को प्रतिक्रिया प्रभाव का कानून नियंत्रित करता है। हम उस चीज से टकराते हैं जिससे हम खुद को बचाने का प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि हमारे भय का उद्दीपन हमारी चेतना का केंद्र बन जाता है। उसी तरह मनुष्य ने पिछले पाँच हजार वर्षों से खुद को सेक्स से बचाने का प्रयास किया है और परिणाम यह है कि हर जगह, हर कोने में उसे सेक्स के साथ उसके विभिन्न रूपों में युद्ध करना है। प्रतिक्रिया प्रभाव का नियम ने मनुष्य की आत्मा को रोक लिया है कि मन उस चीज की ओर खिंच जाता है और उसी चीज से हिप्नोटाइज हो जाता है जिससे वह बचने का प्रयास कर रहा है।
क्या आपने कभी ध्यान दिया है?
वे लोग जो मनुष्य को यौनता के खिलाफ होने के लिए सिखाते हैं, वे पूरी तरह से विपरीत प्रवृत्ति में दोषी हैं जो उसे यौनता का अधिमान होने के लिए जागरूक कर रहे हैं। आज हम यौनता पर चर्चा करने से डरते हैं। हम इस विषय से इतने भयानक क्यों हैं? यह इस धारणा के कारण है कि मनुष्य यौनता के बारे में बात करके ही यौन हो जाएगा। यह दृष्टिकोण पूरी तरह से गलत है। यौनता और सेक्सुअलिटी के बीच में बड़ा अंतर है, जैसा कि बातचीत करने के लिए सही और स्वस्थ रूप में सेक्स के बारे में। यौनता को समझने के बिना ही हम उससे पार पा सकते हैं। आप एक समस्या से अपने आप को उसकी ओर बढ़ाने से मुक्त नहीं कर सकते हैं। केवल एक पागल आदमी यह सोचता है कि उसका दुश्मन उसकी आंखें बंद करने पर गायब हो जाएगा। डेजर्ट में शुतुरमुर्ग की तरह। शुतुरमुर्ग अपनी आंखों को रेत में धंसा देता है और क्योंकि उसे अपना दुश्मन नहीं दिख सकता है, उसे लगता है कि उसका दुश्मन वहां नहीं है। इस प्रकार की तर्कशास्त्र शुतुरमुर्ग के मामले में क्षम्य है, लेकिन मनुष्य में यह अक्षम्य है। यौनता के संबंध में मनुष्य शुतुरमुर्ग से कहीं अच्छा व्यवहार नहीं करता है। उसे लगता है कि अपनी आंखें बंद करके, इसे नजरअंदाज करके ही यौनता गायब हो जाएगी। ऐसी कोई अद्भुत बातें हो सकती हैं क्या? लेकिन अफसोस, झिल्ली खींचने से कुछ भी गायब नहीं होता है, बल्कि यह यह सिद्ध करता है कि हम यौनता से डरते हैं, कि इसका प्रभाव हमारी प्रतिरोध से अधिक शक्तिशाली है। क्योंकि हम महसूस करते हैं कि हम यौनता को नहीं जीत सकते, इसलिए हम इसे नजरअंदाज कर देते हैं। अपनी आंखें बंद करना एक कमजोरी का संकेत है और पूरे मानवता इसके दोषी है। न केवल मनुष्य ने सीधे तौर पर यौनता को अनदेखा किया है, बल्कि उसने इसके साथ अनगिनत आंतरिक संघर्षों में भी प्रवेश किया है। इस संघर्ष के असरदार परिणामों को यहाँ लिखना मुश्किल है। मानसिक बीमारियों, न्यूरोसिस का अट्ठानवे प्रतिशत कारण यौनता के दबाव में है। हिस्टीरिया और संबंधित बीमारियों से पीड़ित निन्यानवे प्रतिशत महिलाएं यौन संबंधों की वजह से कष्ट प्राप्त हो रही है। भय, संदेह, चिंता, समकालीन मनुष्य पर तनाव और तनाव का प्रमुख कारण प्रेम के दबाव है। मनुष्य ने अपने स्वाभाविक और शक्तिशाली इच्छा को पीछे कर दिया है। सेक्स को समझने का प्रयास किए बिना ही हमने इसे भय के कारण अपनी आंखें बंद कर दी हैं।
और परिणाम वाकई विपरीत हो गए हैं। इस सत्य को देखने के लिए मनुष्य को केवल अपने साहित्य, अपने मन के दर्पण की जांच करनी होगी। यदि चांद से या मंगल से कोई व्यक्ति यहाँ आए और हमारे साहित्य को पढ़े, हमारी किताबें और कविताएं पढ़े, हमारी चित्रकला को देखे, तो उसे हैरानी होगी। उसे यह पूछना होगा कि क्यों मनुष्य की सारी कविताएं, उपन्यास, मैगजीन और कहानियां यौन से भरी हैं? क्यों हर मैगजीन कवर पर एक आधी नंगी महिला होती है? क्यों हर फिल्म केवल वासना के बारे में होती है? वह पूछेगा। वह हैरान हो जाएगा। आदिवासी यात्री यह पर आश्चर्यचकित होगा कि मनुष्य सिर्फ यौन के बारे में ही सोचता क्यों है। अगर वह किसी से मिलकर बातचीत करे तो वह और अधिक भ्रमित होगा, क्योंकि वह आदमी उसे यह कहने का प्रयास करेगा कि उसे यौन के अस्तित्व के बारे में पूर्णता से भ्रांति है। यह आदमी आत्मा, भगवान, स्वर्ग, मुक्ति के बारे में बात करेगा, लेकिन उसे यौन के बारे में एक शब्द भी नहीं कहेगा, हालांकि उसके संपूर्ण अस्तित्व में यौन विचार होगा। अद्वितीय यात्री को हैरानी होगी कि मनुष्य ने उसी के बारे में श्रेष्ठ विचार करने के लिए हजारों और एक उपकरण बनाए हैं, जिन्हें किसी के द्वारा नहीं चढ़ाया जाता है। मनुष्य की मृत्यु केंद्रित धर्म ने मनुष्य को यौनमनस्क बना दिया है और यह उसे दूसरे कोने से भी विकृत कर दिया है। यह उसे ब्रह्मचर्य सेलिबेसी के स्वर्णिम शिखर को दिखाता है, लेकिन पहली पगड़ी पर पैर जमाने, आधार को समझने, यौन को समझने में कोई मार्गदर्शन हमें यौन को पहचानना और समझना होगा, हमें इस मौलिक इच्छा को समझना होगा।
सबसे पहले नहीं देता।
इसको समझने के बाद ही हम इसे पार करने, उसे उच्च रूप में परिणामित करने का प्रयास कर सकते हैं, ताकि हम सेलिबेसी के स्थान तक पहुंच सकें। इसे सभी रूपों और पहलुओं में इस मौलिक जीवन शक्ति को समझने के बिना मनुष्य के सभी प्रयास उसे नियंत्रित करने और दबाने में केवल उसकी हानि में ही आएगा, जिससे वह एक बीमार और असंबोधित पागल हो जाएगा। पर हम मौलिक बीमारी पर ध्यान नहीं देते, हम ब्रह्मचर्य के उच्च आदर्श को गुलामी में बदल देते हैं। मनुष्य कभी इतना बीमार, तंतुभूत, दुखी और अद्भुत नहीं रहा है। मन पूरी तरह से विकृत है। वह जड़ में विष से भरा हुआ है। एक बार मैं एक अस्पताल के पास जा रहा था। मैंने एक संकेत पर पढ़ा, यहाँ एक बिच्छू ने एक आदमी को काटा था। उसका इलाज एक दिन में किया गया और उसे छोड़ दिया गया।
एक और सूचना यह थी, एक आदमी को सांप ने काटा था। उसका इलाज किया गया और वह तीन दिनों में स्वस्थ होकर घर गया। तीसरी रिपोर्ट में यह लिखा था, एक आदमी को पागल कुत्ते ने काटा था। उसे दस दिनों से इलाज किया जा रहा है और वह शीघ्र ही ठीक हो जाएगा। फिर एक चौथी रिपोर्ट भी थी। एक आदमी को एक आदमी ने काटा था, इसमें कहा गया था। यह कई हफ्तों पहले हुआ था। वह बेहोश है और उसके बराबर बचने की संभावना केवल एक बारीक सी है। मुझे आश्चर्य हुआ। क्या एक आदमी की काटने की चुंबकीयत इतनी ज्यादा हो सकती है? अगर हम सचेत हैं तो हमें यह देखने को मिलेगा कि मनुष्य में काफी विष जमा हो गया है। शायद इसका कारण उसके कुवाक चिकित्सकों के वजह से है, लेकिन सबसे पहला कारण यह है कि वह उसमें जो स्वाभाविक है, अपनी मौलिक वैशिष्ट्य को स्वीकार करने में इनकार करता है। हमने अपनी जन्मजात इच्छाओं को नियंत्रित करने का वांछित प्रयास किया है, उन्हें बदलने, उच्च करने के लिए कोई प्रयास नहीं किया गया है। हमने उस ऊर्जा को गलत तरीके से नियंत्रित करने के लिए स्वयं को बाधित कर लिया है। वह जलते हुए लावा की तरह हम में उबाल रही है। यह हमेशा अंदर से धकेल रही है। अगर हम सावधान नहीं रहें तो यह किसी भी क्षण हमें गिरा सकती है। और क्या पता है जब यह थोड़ी सी छिद्र मिलती है तो क्या हो सकता है। मैं एक उदाहरण के साथ स्पष्ट करूंगा। एक विमान एक साहसिक संगठन में पड़ता है। आप उसके नजदीक हैं और आप स्थल पर जा रहे हैं। जब आप ऐसी टुकड़ी में एक शव देखते हैं तो आपके मन में पहला प्रश्न क्या होगा? क्या यह व्यक्ति हिंदू है या मुस्लिम है? नहीं। क्या यह व्यक्ति भारतीय है या चीनी? नहीं। एक दृढ़ सेकंड में और सबसे पहले आप देखेंगे कि शव एक पुरुष का है या एक महिला का है। क्या आपको पता है कि यह प्रश्न सबसे पहले क्यों उत्पन्न होता है? यह दबी यौनता के कारण है। यह यौनता की दबाव के कारण है कि आप में एक पुरुष और महिला के बीच का अंतर के प्रति इतने चेतन रहते हैं। आप किसी के नाम, चेहरा, नागरिकता को भूल सकते हैं। अगर मैंने आपसे मिला होता तो मैं आपका नाम, चेहरा, जाति, आयु, स्थिति सब कुछ भूल सकता हूँ, लेकिन आप किसी के लिए कभी भूल नहीं सकते हैं कि कोई पुरुष था या एक महिला थी।
जब आप
किसी व्यक्ति के बारे में सभी अन्य बातें भूल जाते हैं तो आप उस पहलू को अपनी स्मृति से क्यों मिटा नहीं सकते?
यह इसलिए है कि यौनता की जागरूकता इतनी मजबूत रूप से मन के देवार में है, उसके विचार प्रक्रियाओं में है। यौनता हमेशा मौजूद है, हमेशा सक्रिय है। हमारी समाज या हमारा प्लेनेट कभी भी स्वस्थ नहीं हो सकता जब तक इस लोहे के पर्दे, इस दूरी के बीच पुरुष और महिलाओं के बीच में है। पुरुष अपने आप से शांति नहीं कर सकता जब तक इस ज्वलंत आग का आंतरिक आंधी अंदर रहेगा, जब तक वह इस पर तंगी से बैठा है। उसे प्रतिमा को हर क्षण हर दिन की कोशिश करनी होती है। यह आग हमें जला रही है, यह हमें सिजा रही है, लेकिन फिर भी हम इसका सामना करने के लिए तैयार नहीं हैं, इसे देखने के लिए तैयार नहीं हैं। यह आग क्या है? यह एक शत्रु नहीं है, यह एक दोस्त है। इस आग की प्रकृति क्या है? मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक बार जब आप इस आग को जानोगे तो यह और एक शत्रु नहीं रहेगा, यह एक दोस्त बन जाएगा। यदि आप इस आग को समझते हैं तो यह आपको नहीं जलाएगा। यह आपके घरों को गर्म करेगा, यह आपके लिए खाना पकाएगा और यह आपका जीवन भर का दोस्त बन जाएगा। आकाश में बिजली लगातार लगी रहती है। कभी-कभी यह लोगों को मारती थी, लेकिन किसी ने कभी नहीं सोचा था कि इसी ऊर्जा से कभी ना कभी हमारे पंखा चलेगा और हमारे घरों को रोशन करेगा। उस समय तक हम ऐसी संभावनाओं की कल्पना नहीं कर सकते थे, लेकिन आज यह बिजली हमारा दोस्त बन गई है। कैसे? क्या हमने अपनी आंखें बंद कर ली होती तो हमने कभी नहीं समझ पाते, हम इसके रहस्यों को कभी नहीं समझ पाते। यह हमारा शत्रु रहता, यह हमेशा भय का विषय रहता। लेकिन मनुष्य ने विद्युत के प्रति मित्रता अभिभूत की। उसने इसे समझने, जानने का संकल्प किया और धीरे-धीरे एक स्थायी मित्रता विकसित हुई। ऐसा नहीं हुआ होता तो हम आज संभालने की क्षमता को केवल मुंह तोड़ने की शक्ति के रूप में हासिल करते। लेकिन दुर्भाग्य से हम इसे देखने के लिए तैयार नहीं थे, इसे समझने के लिए तैयार नहीं थे। मनुष्य के अंदर उसकी लिबिडो विद्युत से भी अधिक महत्वपूर्ण है। हिरोशिमा शहर में एक सूक्ष्म परमाणु मामूल्य को पूरे एक लाख लोगों को नष्ट कर दिया, लेकिन मनुष्य की ऊर्जा का एक परमाणु एक नए जीवन, एक नए व्यक्ति को उत्पन्न कर सकता है। यौनता एक परमाणु बम से भी शक्तिशाली है। क्या आपने कभी इस शक्ति के असीम संभावनाओं के बारे में सोचा है? इस बारे में कैसे हम इसे मानवजाति के लिए बेहतर बनाने के लिए परिवर्तित कर सकते हैं?
एक भ्रूण एक गांधी, एक महावीर, एक बुद्ध, एक ईसा बन सकता है। इसमें एक आइंस्टीन उत्पन्न हो सकता है, एक न्यूटन इसमें प्रकट हो सकता है। यौन ऊर्जा का एक अनंत छोटा सा परमाणु में गांधी जैसा भी व्यक्ति है। लेकिन हमें यौनता को समझने की कोशिश तक करने का उत्साह नहीं है। हमें इसके बारे में सार्वजनिक रूप से बात करने के लिए भी बहुत बड़ी साहस की आवश्यकता है। यह कौन सा भय है जो हमें प्रबल करता है, ताकि हम उस शक्ति को समझने के लिए तैयार नहीं हैं, जिससे पूरा विश्व उत्पन्न होता है? यह भय क्या है? क्यों हमें यौनता इतना चिंतित करता है? लोग आश्चर्यचकित हो गए थे जब मैं पिछले महीने बॉम्बे में पहली मुलाकात में यौनता के बारे में बोला। मुझे कई गुस्से भरे पत्र मिले जिनमें मुझसे इस प्रकार बात करने की मानहानि न करने का अनुरोध किया गया। पत्रों में कहा गया कि मुझे इस विषय पर कभी बात करना चाहिए ही नहीं। मैं हैरान हूँ कि क्यों इस विषय पर चर्चा की जाने नहीं चाहिए। जब यह इच्छा पहले ही हमारे अंदर है तो हमें इसके बारे में क्यों बात नहीं करनी चाहिए? हम उसके व्यवहार को समझ सकेंगे, उसे विश्लेषण कर सकेंगे, तो हम उम्मीद कैसे कर सकते हैं कि हम उसे एक उच्च स्तर पर उठा सकते हैं? उसे समझकर हम उसे परिवर्तित कर सकते हैं, हम उसे वशीभूत कर सकते हैं, हम उसे उच्च स्तर पर उत्कृष्ट कर सकते हैं। जब तक ऐसा नहीं होता, हम मर जाएंगे और फिर भी हम यौन की गुलामी से मुक्त नहीं हो पाएंगे। मेरा कहने का मतलब है कि वे लोग जो यौनता के बारे में बात करने को मना करते हैं, वे ही लोग हैं जो मानवता को यौन के एक अजीब गहराई में धकेल देते हैं। जो यौनता से भयभीत है और इसलिए अपने आप को यौनता के अनजान बना लिया है, वे पागल हैं। उन्होंने पूरे विश्व को एक विशाल मानवास्पताल बनाने की साजिश की है। धर्म मनुष्य की ऊर्जा के परिवर्तन से संबंधित है। धर्म का उद्देश्य है मनुष्य के आंतरिक अस्तित्व को समेकित करना, उसकी नीति, आशीर्वादी आकांक्षाओं और उसकी मौलिक इच्छाओं दोनों। यह भी सत्य है कि धर्म को मनुष्य को निम्न से उच्च की ओर मार्गदर्शन करना चाहिए, अंधकार से प्रकाश की ओर, असत्य से सत्य की ओर, क्षणिक से शाश्वत की ओर। लेकिन कहीं पहुंचने के लिए हमें आरंभ की जगह को जानना होता है। हमें वहां से शुरू करना होता है जहां हम हैं, इसमें जानना आवश्यक है। और इस मोड़ पर यौनता है तथ्य, वास्तविकता है, यौनता शुरुआत है। लेकिन ईश्वर, भगवान यहाँ से बहुत दूर है। हम सिर्फ उसकी सत्यता तक पहुंच सकते हैं, जोगे यात्रा की शुरुआत के स्थान को समझकर। इसके बिना हम एक इंच भी नहीं हिल सकते हैं।
हम खो जाएंगे। हम एक मेरीगोराउंड पर होंगे, कहीं भी नहीं जा रहे होंगे।
जब मैं आपसे पहली मुलाकात
में बात कर रहा था तो मुझे महसूस हुआ कि आप जीवन के यथार्थों का सामना करने के लिए तैयार नहीं थे। फिर और कुछ हो सकता है क्या? हम क्या हासिल कर सकते हैं? फिर इस भगवान और आत्मा के बारे में सब कुछ बेहद किसी बात का मतलब नहीं है। यह सब आशीर्वाद की लिखा हुआ बकवास है, यह सब बस खोखली बातें हैं। वस्तु को समझकर ही हम उससे पार कर सकते हैं, वास्तविकता ही उच्चता है। और पहले से पहले एक तथ्य को पूरी तरह से समझा जाना चाहिए, मनुष्य यौन संबंध से उत्पन्न होता है। उसका संपूर्ण अस्तित्व यौन संबंध के कारण है। मनुष्य यौन ऊर्जा से भरा हुआ है। जीवन स्वयं की ऊर्जा यौन की ऊर्जा है। यह यौन ऊर्जा क्या है? यह क्यों हमारे जीवन में इतनी शक्तिशाली अफसोस है? यह हमारे पूरे अंगों में क्यों बसी हुई है? हमारा जीवन इसके चारों ओर क्यों घूमता है, यहाँ तक कि अंत तक? इस उत्कृष्ट के स्रोत क्या है? ऋषियों और संतों ने हजारों वर्षों तक यौन को अपमानित किया है, लेकिन मन अब भी प्रभावित नहीं हुआ है। उन्होंने हमें सिखाया है कि हमें यौन का सामना करना चाहिए, कि हमें इसके बारे में सभी विचारों और इच्छाओं को दूर करना चाहिए ताकि हम माया, कल्पित दुनिया से मुक्त हो सके। फिर भी मन अपनी शक्तिकों से मुक्त नहीं हो सका है। इस तरीके से आप यौन से मुक्त नहीं हो सकते, यह दृष्टिकोण गलत है। जब मैं वेश्याओं से मिलता हूँ तो वे कभी भी यौन के बारे में बात नहीं करती। उन्होंने आत्मा और ईश्वर के बारे में पूछती है। मैंने भी कई साधुओं और सन्यासियों से मिला है, और जब हम अकेले होते हैं तो उन्हें यौन के बारे में भी कुछ नहीं पूछता है। मुझे यह जानकर आश्चर्य हुआ कि तपस्वियों ने हमेशा यौन के खिलाफ उपदेश दिया है, लेकिन वे इसमें खोए हुए लगते हैं। उन्हें यह परेशानी है और इससे उन्हें विक्षिप्त किया जाता है। उनके पास इसके बारे में यह मानसिक जटिलता है, लेकिन फिर भी वे धर्म और मनुष्य की पशु इच्छाओं के बारे में प्रवचन देते हैं। और यौनता इतनी प्राकृतिक है। हमने इस समस्या को समझने के लिए न तो चाहा है और न ही कोशिश की है। हमने कभी इस पर यह अध्ययन किया है कि यौन में इतनी बड़ी आकर्षण है, इसे समझने की कोशिश करने का कारण। कौन सिखाता है आपको यौनता? पूरी दुनिया इसकी सिखाने के खिलाफ है। माता-पिता को लगता है कि बच्चों को इसके बारे में पता नहीं चलना चाहिए और शिक्षकों को भी यही राय है।
शास्त्रों में भी यही बात कही गई है। यौन विषय की शिक्षा के लिए कोई स्कूल या विश्वविद्यालय नहीं है। प्रत्येक शिक्षा संस्थान इसकी जानकारी को निषेधित करता है। लेकिन किशोरावस्था में एक युवक स्वयं यह जान लेता है कि उसका संपूर्ण अस्तित्व उसकी प्राण शक्ति यौन से संबंधित चिंता से भरा हुआ है। फिर हजारों वर्षों से लागू की गई सावधानियां गिरती हैं और यौन जीतता है। यह कैसे होता है? सत्य और प्रेम की प्रवचन किए जाते हैं, लेकिन उन प्रवचनों का सामर्थ्य नहीं बनता। वे दुर्बल साबित के केंद्र में मजबूती से निहित है, लेकिन यह कहाँ जड़ी है?
यौनता हमारे अस्तित्व होते हैं।
इस प्राकृतिक आकर्षण, इस ऐसी शक्तिशाली, इतनी गहराई वाली खींच का केंद्र कहाँ है? वहां रहता है रहस्य। और सबसे पहले इस रहस्य को पहचानना आवश्यक है, उसको ही हम पार कर सकते हैं। मौलिक रूप से हम जो यौन के प्रति आकर्षण महसूस करते हैं, वास्तव में यौन के प्रति आकर्षण नहीं है। प्रत्येक वीर्यपात के बाद एक आदमी खाली खाली उबारू हुआ महसूस करता है। उसे खेद होता है, थोड़ी सी जलन होती है। उसे इस अभ्यंतर मुद्रण को भविष्य में बचाने का सोचते हुए खेद होता है। तो इस आत्मदर्पण की भावना का कारण क्या है? यह कुछ और के लिए इच्छा है, सिर्फ भौतिक संतोष के लिए नहीं। सामान्यत आदमी व्यापकत वह सीमा तक पहुंच नहीं सकता जिस तक वह यौन संबंध की समापन करता है। उसके सामान्य जीवन, उसके दैहिक कार्यक्रम में एक आदमी कई अनुभव करता है, वह खरीदारी करता है, व्यापार करता है, अपने जीवन का आजीवनी कमाता है, लेकिन संभोग में वह अपने आत्मा की सबसे गहरी अनुभूतियों को प्रकट करता है। और इस अनुभव में गहराई से धारिता धारित है। वहाँ आदमी अपने आत्मा के परे पहुँचता है, वहाँ वह खुद को पार करता है। उसके इन गहराइयों में उसके साथ दो बातें होती हैं। पहली बात, संभोग में अहंकार लिपट जाता है, अहंकारहीनता बनाई जाती है। एक क्षण के लिए वहां कोई मैं नहीं है, एक क्षण के लिए कोई अपने आप को याद नहीं करता है। क्या आपको पता है कि मैं भी धर्म के अनुभव में पूरी तरह से हलचल जाता है कि धार्मिक अनुभव में अहंकार भी शून्य में विलीन हो जाता है? यौन संबंध के कृत्य में अहंकार मिट जाता है। विसर्जन एक आत्ममिटाने की स्थिति है।
दूसरी बात यौन अनुभव की यह है कि एक क्षण के लिए समय अनुपस्थित हो जाता है। एक क्षण के लिए अकालपन बनाई जाती है। जैसा कि यीशु मसीह ने समाधि के बारे में कहा है, वहाँ समय और नहीं होगा, विसर्जन में समय की भावना अस्तित्व में नहीं है। वहाँ कोई भूतकाल नहीं, कोई भविष्य नहीं है, वहाँ केवल वर्तमान क्षण है। वर्तमान को समय का हिस्सा नहीं माना जाता, वर्तमान सनातन है। यह दूसरा कारण है कि आदमी यौन के लिए इतना उत्सुक है। इच्छा नहीं है महिला के शरीर के लिए एक पुरुष या उमर्द में इस प्रकार की कोई इच्छा नहीं है, अहंकारहीनता के लिए, अकाल के लिए। यह यौन चरम पर मोमेंट केवल एक पल के लिए ही रहता है, लेकिन इस अल्पकालिक क्षण के दौरान एक आदमी एक कुशल मात्रा में ऊर्जा और जीवन खो देता है और बाद में अपने नुकसान पर शोक करता है। कुछ प्रजातियों के पशुओं में सिर्फ एक यौन संबंध के बाद पुरुष मर जाते हैं। अफ्रीका की एक विशेष कीड़ा केवल एक बार क्रिया कर सकता है, इसकी ऊर्जा कम हो जाती है और यह स्वयं क्रिया के दौरान ही कूद जाता है। यह नहीं कि आदमी को यह अनदेखा रहता है कि संबंध उसकी शक्ति को कम करता है, उसकी ऊर्जा को कम करता है और मौत को इतना करीब लाता है। प्रत्येक अनुभव के बाद उसे अपनी आत्मसमर्पण की पछतावा होती है, लेकिन थोड़ी देर में उसे फिर से उत्साही होता है। बेशक इस व्यवहार के इस पैटर्न के पीछे उससे ज्यादा गहरा अर्थ है जो आंख को आता है। यौन अनुभव से केवल शारीरिक रूटीन से कहीं बारीक स्तर है। यह एक स्तर है जो आध्यात्मिक रूप में है। इस अनुभव को समझने के लिए आपको सावधानीपूर्ण ध्यान देना होगा। यदि आप इस अनुभव के अर्थ को समझ नहीं सकते हैं, तो आप केवल यौन में ही जीवित रहेंगे और में चमकती है, लेकिन अंधकार बिजली का हिस्सा नहीं है।
बिजली रात की अंधकार मरेंगे।
उन दोनों के बीच एकमात्र संबंध यह है कि बिजली केवल रात में ही दिखाई देती है, केवल अंधकार में ही। और यही यौन के लिए भी सत्य है। यौन में एक सहजीवन, एक उत्साह, एक प्रकाश है, लेकिन यह प्रक्रिया यौन से ही नहीं है। हालांकि यह उससे जुड़ा होता है, यह केवल एक परिणाम है। जो प्रकाश यौन में चमकता है, वह यौन से पार है, यह उससे परे से आता है। अगर हम इस अनुभव को समझ सकते हैं जो अन्यत्र से आता है, तो हम यौन से पार कर सकते हैं, अन्यथा हम कभी नहीं कर सकेंगे।
जो यौन के प्रति अंधाधुंध विरोध करते हैं, वे कभी इसे सही दृष्टिकोण में समझ सकेंगे नहीं। वे कभी इस अपरिपक्व इच्छा की और इस गहरी लालसा की कारण का विश्लेषण कर सकेंगे नहीं। मैं जो बताना चाहता हूँ वह है कि यह यौन के प्रति इस बलवान और आवर्ती आकर्षण का श्वास लेने के लिए क्षणिक समाधि की अनुभूति के लिए है। यदि आप यौन के बिना ही समाधि को प्राप्त करना सीख सकते हैं तो आप यौन से मुक्त हो सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति को दिखाया जा सकता है कि वह यौन से बिना किसी अन्य साधन और बहुत अधिक मात्रा में वही आनंद प्राप्त कर सकता है, तो उसका मन स्वयं ही यौन की ओर नहीं बढ़ाएगा, उसका मन उसी दिशा में दौड़ना शुरू हो जाएगा। इंसान ने समाधि का पहला अनुभव यौन संबंध के अनुभव में पाया, लेकिन यह संबंध एक बहुत महंगा कारोबार है, एक बहुत ही महंगा कारोबार है बिल्कुल। और यह एक क्षण से अधिक नहीं चलता। एक क्षणिक परमानंद के बाद हम फिर से अपनी मूल स्थिति में लौटते हैं। एक सेकंड के लिए हम एक विभिन्न अस्तित्व की ओर पहुंचते हैं। एक सेकंड के लिए हम अत्यधिक संतोष के एक शिखर की ओर चढ़ते हैं। प्रेरणा सबसे ऊपर की ओर है, लेकिन हमने मात्र एक कदम बढ़ाया है जब हम पहले बेस पर वापस गिरते हैं। एक लहर आकाश छूने का इच्छुक है, लेकिन यह अभी भी सूचने योग्य है कि यह पहले से ही गिरने लगी है। हम वैसे ही हैं। उस उत्कृष्ट अनुभूति के लिए, उस आनंद के लिए, उस साक्षात्कार के लिए हम समय-समय पर ऊर्जा जमा करते हैं और फिर से चढ़ाई की शुरुआत करते हैं। हम लगभग उस सूक्ष्मतर स्थान, उस उच्च क्षेत्र को छूने के करीब पहुंचते हैं, लेकिन फिर हम अपनी मूल स्थिति में वापस गिर जाते हैं, बड़े पैम्प और ऊर्जा के कमी के साथ। जब तक मनुष्य की मानसिकता इस यौन नदी में डूबी रहती है, वह बार-बार फिर से उठता और फिर गिर जाएगा। जीवन एक अहम दिशा है जो अहंकारहीनता की ओर, अकालहीनता की ओर की पुनरावृत्ति है, चाहे वह सच्ची हो या असच्ची। असली असली अपने आत्मा को जानने की, सत्य को जानने की, मूल, शाश्वत, अकालिक स्रोत को जानने की इच्छा है, उसके साथ एकीकरण करने की, जो समय के परे है, शुद्ध अहंकारहीनता प्राप्त करने की। यह आत्मा की अज्ञात आंतरिक इच्छा को संतुष्ट करने के लिए है कि यह संसार यौन के धुर पर घूमता है। लेकिन हम इस प्राकृतिक, आंतरिक और सर्वव्यापी घटना की अस्तित्व को इनकार करना जारी रखते हैं, तो हम इस सत्यानुभूति के साथ किसी प्रकार के संबंध को समझने या विकसित करने में सक्षम कैसे हो सकते हैं?
जब हम यौन के खिलाफ इतनी कड़ी रूप से विरोध करते हैं तो यह हमारे चित्त का केंद्र बन जाता है। हम खुद को इससे मुक्त नहीं कर सकते, हम इससे बंधित हो जाते हैं। उल्टी प्रभाव का कानून प्रवृत्त होता है और हम इससे बंधित हो जाते हैं। हम यौन से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम जितनी कोशिश करते हैं कि हम इससे छुटकारा पाएं, हम उसमें और उलझते हैं। एक आदमी बीमार था। उसकी बीमारी यह थी कि उसे बहुत भूख लगती थी, लेकिन वास्तव में उसमें कोई बीमारी नहीं थी। उसने पढ़ा था कि जीवन की नकारात्मकता मुक्ति की ओर जाने का मार्ग है। उसने पढ़ा था कि उपवास धार्मिक है और खाना पापी है। उसे यह भी सुनाया गया था कि खाना हिंसात्मक है और अहिंसा के नियमों के खिलाफ है। लेकिन जितना वह खाना को पापी मानता था, उतना ही वह अपनी भूख को दबाने की कोशिश करता रहा और भूख ने बराबरी के साथ अपनी जड़ बना ली। वह तीन या चार दिनों के लिए उपवास करता था और फिर अगले दिन वह एक लालची की तरह कुछ भी खा लेता था। खाने के बाद उसको अपने व्रत तोड़ने पर खेद होता था, साथ ही अधिक खाने का भी अपना प्रतिक्रियाएं होती थी और फिर प्रायश्चित करने के लिए उसका एक और उपवास होता था और फिर उसके बाद वह कुछ समय के लिए खाता था। आखिरकार उसने निर्धारित किया कि यह उचित मार्ग को अपनाना संभव नहीं है जब तक वह घर में रहता है, और इसलिए उसने दुनिया को त्याग दिया, जंगल गया, एक पहाड़ चढ़ा और एक अकेला गुफा पाई। घरवाले दुखी थे और उसकी पत्नी, उसका खाने की बीमारी शायद उसने अपनी तपस्या में पार कर ली हो, ने उसे एक गुच्छा फूल भेजा। उसने उसे शीघ्र स्वस्थ होने और तेजी से वापसी की कामना की। आदमी ने एक नोट के साथ जवाब दिया, फूलों के लिए बहुत धन्यवाद। वे स्वादिष्ट थे। आदमी ने फूलों को खा लिया था। हम एक आदमी को खाना खाने के बजाय फूल खाते हुए कल्पना नहीं कर सकते हैं, लेकिन हमने ऐसा कुछ नहीं किया है जैसा कि उस आदमी ने किया था। बेशक जो खाने के प्रति आसक्त है, वे इस स्थिति को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। अधिक या कम एक ही अनुपात में प्रत्येक व्यक्ति यौनता के प्रति प्रतिबद्ध है। मनुष्य ने यौनता के खिलाफ युद्ध शुरू किया है और इस यौन से हुए युद्ध के परिणामों को सही ढंग से मूल्यांकन करना कठिन है। क्या होमोसेक्सुअलिटी किसी और स्थान पर है बाकी सभी के इस तरह के समृद्धि युक्त समाजों के अलावा? पिछड़े क्षेत्रों में रहने वाले प्राकृतिक लोग एक आदमी को दूसरे आदमी के साथ संबंध बनाते हुए कल्पना नहीं कर सकते।
मैंने जनजातियों के साथ रहा है और जब मैंने उन्हें बताया कि सभी जन इसे अमल करते हैं तो वे हैरान हो गए, उन्होंने विश्वास नहीं किया। लेकिन पश्चिम में होमोसेक्सुअल क्लब्स हैं और यहाँ एक संगठन है जो यह दावा करता है कि होमोसेक्सुअलिटी को प्रतिबंधित करना जब इतने लोग इसे अभ्यस्त कर रहे हैं तो यह लोकतंत्र के खिलाफ है। उन्होंने यह बताया है कि कानून द्वारा होमोसेक्सुअलिटी का प्रतिबंध एक बहुमति द्वारा अल्पमति पर आत्मबलिदान है, कि यह एक अधिकांश द्वारा अल्पमति पर एक बलिदान है। होमोसेक्सुअलिटी को जन्म देने वाले तत्व का मानसिकता यौन से हुआ युद्ध का परिणाम है। वेश्यावृत्ति भी समाज के सभी की सभी सभी से सीधे संबंधित है। क्या आपने कभी सोचा है कि वेश्यावृत्ति का संस्थापन पहले कैसे हुआ? क्या आप जनजातियों के पहाड़ी क्षेत्रों में, हमारी दूरस्थ बसासियों में एक वेश्या को ढूंढ सकते हैं? असंभावित है। इन लोगों को यह भी सोचना मुश्किल है कि ऐसी महिलाएं हैं जो अपनी गुणवत्ता को बेचती हैं, जो मुआवजा के लिए संबंध बनाती है। लेकिन यह यौन व्यापार मानव सभ्यता के अग्रसर होने के साथ विकसित हुआ है। यह फूलों को खाने का कृत्य है। और हम और भी आश्चर्यचकित होंगे अगर हम सभी यौन की अन्य परिवर्तनों को पूरी तरह से मान लेंगे, अगर हम इसके सभी भीषण प्रस्तुतियों का समीक्षण गया है।
मनुष्य के साथ क्या हो करेंगे?
इस कुरूपता और विकृति के लिए कौन जिम्मेदार है? वे लोग जो मनुष्य को समझने के बजाय यौन संबंध को दबाने सिखा रहे हैं, वे जिम्मेदार हैं। इस दबाव के कारण मनुष्य की यौन ऊर्जा गलत स्थान से बह रही है। मनुष्य का समूह बीमार और दीन है, और यदि इस कैंसरों भरे समाज को बदलना है तो यह आवश्यक है कि यह स्वीकार किया जाए कि यौन की ऊर्जा दिव्य है, कि यौन के प्रति आकर्षण मौलिक रूप से धार्मिक है। यह आकर्षण इतना शक्तिशाली क्यों है? क्योंकि यह निश्चित रूप से शक्तिशाली है। यदि हम यौन के मौलिक स्तरों को समझ सकते हैं तो हम मनुष्य को यौन से बाहर उठा सकते हैं। केवल तब ही काम की दुनिया से राम की दुनिया उत्पन्न हो सकती है, केवल तब ही एक करुणा की दुनिया इस प्रवृत्ति की दुनिया से विकसित हो सकती है। एक दोस्तों के समूह के साथ मैंने खजुराहो जाकर वहां के विश्व प्रसिद्ध मंदिर को देखने के लिए जाया। मंदिर की बाह्यतम दीवार, मंदिर की परिधि काम के विभिन्न सीनों से सजीव है, विभिन्न संबंधों के विभिन्न स्थितियों के साथ। वहां कई विभिन्न स्थितियों की मूर्तियां हैं, सभी यौन स्थितियों में। मेरे दोस्तों ने पूछा कि वह मूर्तियां मंदिर को सजाने के लिए वहां क्यों हैं।
मैंने उन्हें समझाया कि उन वास्तुकलाकारों ने जो इस मंदिर की निर्माण कर रहे थे, वे उच्च बुद्धिमान लोग थे। उन्हें यह पता था कि आशिकी और यौन संबंध जीवन की परिधि पर होते हैं और मानते थे कि वे जो अभी भी यौन से उलझे हुए हैं, उनका मंदिर में प्रवेश करने का कोई अधिकार नहीं है। हम मंदिर में प्रवेश किया। अंदर वहां भगवान की मूर्ति नहीं थी। मेरे दोस्त हैरान थे, कहीं भी मूर्ति नहीं दिखाई दे रही थी। मैंने उन्हें समझाया कि जीवन की बाह्यतम दीवार पर भ्रष्टाचार और काम मौजूद हैं, जबकि भगवान का मंदिर अंदर है। वे जो भावनाओं में हैं, जो यौन, प्रेम और आशिकी में प्रवृत्त हैं, वे भगवान के मंदिर तक पहुंच नहीं सकते, वे बस बाह्यतम दीवार के चारों ओर घूमते रहते हैं। इस मंदिर के निर्माता बहुत समझदार लोग थे। यह एक ध्यान केंद्र था, सतह पर यौनता, सभी ओर, केंद्र में शांति और शांति। उन्होंने आशीर्वादियों को सबसे पहले यौन पर ध्यान करने की कहा, बाह्य दीवार पर चित्रित संबंधों पर पूरी तरह से विचार करने की कहा, और जब उन्होंने यौन को पूरी तरह से समझ लिया था और उनका मन इससे मुक्त है, तो वे अंदर जा सकते थे। तभी वे भगवान के सामने खड़े हो सकते थे। लेकिन धर्म के नाम पर हमने यौन को समझने की कोई संभावना भी नष्ट कर दी है। हमने यौन, हमारी मौलिक प्रवृत्ति पर युद्ध की घोषणा की है। मानक नियम है कि यौन को देखना ही नहीं चाहिए, बल्कि अपनी आंखें बंद करके भगवान के मंदिर में अंधाधुंध घुस जाना चाहिए। लेकिन क्या कोई अपनी आंखें बंद करके कहीं पहुंच सकता है? यदि आप अंदर पहुंचते हैं तो आप बंद आंखों के साथ भगवान को नहीं देख सकते। बजाय इसके आप केवल उस चीज को देख पाएंगे जिससे आप भाग रहे हैं। शायद कुछ लोग मुझे यौन के प्रचारक मानते होंगे। ऐसा हो तो कृपया उन्हें बताएं कि उन्होंने मुझे पूरी तरह से नहीं सुना है। इस दिनों इस पृथ्वी के चेहरे पर यौन के अधिक दुश्मन पा जाने वाला कोई नहीं है जो मैं हूँ। यदि लोग मेरे कहे गए को ध्यान से सुन सकते हैं बिना पक्षपात के, तो यह संभव है कि मनुष्य को यौन से मुक्ति प्राप्त हो सके। यह एक बेहतर मानवता के लिए एकमात्र मार्ग है। हम उन पंडितों को जो यौन के शत्रु मानते हैं, वास्तव में उसके शत्रु नहीं बल्कि उसके प्रचारक हैं। उन्होंने यौन के चारों ओर एक चमक बनाई है। उनकी कठोर प्रतिरोध ने यौन के प्रति एक मूर्ख आकर्षण बना दिया है।
एक आदमी ने मुझसे कहा कि उसे उस चीज में रुचि नहीं है जो किसी ने अस्वीकृत, चुनौतीपूर्ण या आपत्ति की हो। जैसा हम सभी जानते हैं, चोरी हुआ फल हमेशा बाजार से खरीदे गए फल से मीठा होता है। इसलिए अपनी पत्नी उतनी ही आकर्षक नहीं है जितनी कि पड़ोसी की पत्नी लगती है। दूसरी चोरी हुई फल की तरह होती है, दूसरी प्रतिबंधित खांसी होती है। और हमने यही स्थिति यौन को दी है। यह बहुत प्रलोभनीय है। इसे इतनी ज्यादा रंगीन झूठ की ऊंची कोट मिल चुकी है कि यह कुछ भीतर लुभा रहा है। बर्ट्रेंड रसेल ने लिखा है कि विक्टोरियन युग में जब वह बच्चा था, महिलाओं की टांगें कभी भी सार्वजनिक रूप से दिखाई नहीं जाती थी। उनके पहनावे जमीन को छूते थे, उनके पैरों को पूरी तरह से ढांपते थे। यदि किसी महिला का टोंगा यदि यहाँ तक कि दिखाई दे तो किसी पुरुष को तुरंत उस पर कामुकता हो जाती थी, यह उसकी उत्तेजना को उत्तेजित करता। रसेल और लिखते हैं कि आज की महिलाएं अपनी टांगें लगभग आधेंगे होकर घूमती हैं, लेकिन यह नोट करते हैं कि इससे हमें इतना प्रभाव नहीं होता। इससे साबित होता है उन्हें जितना हम किसी चीज को छुपाएंगे उतनी ही हमारी जिज्ञासा को उत्तेजित करने का पहला कदम है बच्चों को उनके घर में जितना संभव हो सके नंगा रहने की अनुमति देना।
दुनिया को यौनता से मुक्त करेगा।
जितना संभव हो सके सलाह दी जाती है कि बच्चों को, लड़कों और लड़कियों दोनों को नंगे होकर खेलने की अनुमति दी जाए ताकि वे पूरी तरह से एक दूसरे के शरीर से परिचित हो जाएं। फिर कल उन्हें गलियों में एक दूसरे के पास घूमने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। फिर उन्हें पुस्तकों में नंगी तस्वीरें छपाने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। फिर उन्हें एक दूसरे के शरीरों से इतनी अच्छी तरह से परिचित हो जाएगा कि भविष्य में किसी भी प्रकार की कुटिल आकर्षण की कोई संभावना नहीं रहेगी। लेकिन दुनिया का रास्ता बिल्कुल उल्टा है। वे लोग जिन्होंने शरीर को ढका और छुपाया है, उन्होंने अनजाने में उसके प्रति इतनी बड़ी आकर्षण बना दिया है कि हालांकि यह हमारे मनों को प्राप्त हो गया है, हमने अब तक उसके पूर्ण प्रभाव को महसूस नहीं किया है। बच्चों को लंगड़ा रहना चाहिए और वे नंगे होकर बहुत समय तक खेलना चाहिए ताकि उन्हें जीवन के अब बाकी के हिस्से को परेशान करने वाले किसी भी उन्मत्तता का बीज बाकी न रहे। लेकिन बीमारी पहले से ही मौजूद है और यह बढ़ती जा रही है। इस बीमारी की मौजूदगी को अब विवेचना किया जा सकता है, जो अब प्रकाशित हो रही अश्लील साहित्य की बहुत मात्रा में। लोग इसे गीता और बाइबल के कवर के बीच छुपा कर पढ़ते हैं।
हम चिल्लाते हैं कि शारीरिक प्रदर्शन को नकारात्मक किया जाना चाहिए, लेकिन हम कभी नहीं रुकते हैं यह सोचने के लिए कि वे लोग जो इसे पढ़ रहे हैं वे कहाँ से आ रहे हैं। हम नंगी तस्वीरों का प्रदर्शन नकारात्मक करते हैं, लेकिन कभी नहीं रुकते हैं पूछने के लिए कि वे पहले क्यों प्रदर्शित हो रहे हैं। यौन स्वाभाविक है, लेकिन यौनता यौन शिक्षा की शिक्षाओं का उत्पाद है। यदि इन शिक्षाओं का पालन किया जाता है, यदि इन अवैज्ञानिक प्रवचनों की सलाह ली जाती है, तो मानव का आत्मा पूरी तरह से यौनता से भर जाएगा। यह लगभग हो चुका है। लेकिन धन्यवाद, ऐसे शिक्षकों की सफलता बहुत कम है। और इनकी असफलता के कारण मानव ने अपनी कुछ बुद्धिमत्ता, अपनी कुछ विवेक की बचत कर सकी है। यदि मानव यौन को सही ढंग से समझता है तो वह उससे परे हो सकता है। वह उससे परे होना चाहिए, यह आवश्यक है कि वह उससे परे हो। आज तक हमारे सभी प्रयास गलत परिणामों को उत्पन्न कर चुके हैं, क्योंकि हमने यौनता को दोस्त नहीं बनाया है, बल्कि हमने इस पर युद्ध की घोषणा की है। हमने इससे निपटने के तरीके के रूप में दबाव और अविवेक का उपयोग किया है। जितनी अधिक किसी व्यक्ति की समझ, उतना ही वह यौनता से परे उठ सकता है। जितनी कम समझ, उतनी अधिक कोशिशें करेगा कि यौनता को दबा दे। और दबाव के परिणाम कभी फलदायक नहीं होते, कभी खुशीदायक नहीं होते, कभी स्वस्थ नहीं होते। यौन आदमी की सबसे ऊर्जावान शक्ति है, लेकिन इसे अंत स्वयं होना चाहिए। यौनता आदमी को उसकी आत्मा की ओर ले जानी चाहिए। लक्ष्य वासना से प्रकाश की ओर है। ब्रह्मचर्य को पहुंचने के लिए यौनता को समझा जाना चाहिए। यौनता को जानना उससे मुक्त होना है, उससे परे जाना है, लेकिन यौन अनुभव के बावजूद एक आदमी को यह नहीं पता चल पाता कि यौन संबंध उसे एक लम्हिक समाधि, अद्वितीय चेतना की झलक प्रदान करता है। यह यौन का महान आकर्षण है, यह यौन की महान आकर्षण है, यह सर्वोच्च का चुंबकीय आकर्षण है। आपको इस क्षणिक झलक को जानना और ध्यान में लेना है। इस पर जागरूकता के साथ ध्यान केंद्रित करना है। हर किसी पर इसका इतना तेज आकर्षण है। इसी अनुभव तक पहुंचने के लिए अन्य सरल तरीके भी हैं। ध्यान, योग और प्रार्थना भी अन्य विकल्प हैं, लेकिन केवल यौन के माध्यम से ही इसका इतना प्रबल प्रभाव होता है। यह बहुत महत्वपूर्ण है कि इस समाप्ति की ओर पहुंचने के लिए विभिन्न तरीकों को विचार उसे मेरा विषय बहुत अवाककारक लगा।
एक दोस्त ने लिखा कि किया जाए।
उसने मुझसे कहा कि मैं एक माँ की असमय सभागृह में अपनी बेटी के साथ बैठी हुई अवस्था की कल्पना करूँ। उसने मुझसे कहा कि मैं एक माँ को अपने बेटे के साथ मेरे व्याख्यान में हाजिर होते हुए कल्पना करूँ। उसने और भी सलाह दी कि ऐसी बातें किसी भी के सामने नहीं की जानी चाहिए। मैंने जवाब दिया कि उसकी आपत्तियां अविवादित हैं और वह अपने होश में नहीं है। अगर कोई माँ समझदार है तो वह अपने अनुभवों को समय पर अपनी बेटी से साझा करेगी, जब वह यौन संबंधों के चक्कर में पड़ने से पहले अज्ञात, अपरिपक्व तरीकों में नहीं खो जाए। यदि कोई पिता अपने मातृभाव के कर्तव्य को सजगता से निभाता है तो उसे अपने बेटे और बेटी के साथ इस विषय पर मुक्त रूप से चर्चा करनी चाहिए, उन्हें सामान्य खतरों से चेतावनी देने के लिए और उनके जीवन को संभालने के लिए संभावित विकृति से बचाने के लिए। लेकिन तंतुत्व की स्थिति यह है कि न तो पिता कोई गहरी, सच्ची अनुभव रखता है इस मामले में और न ही माँ। वे खुद शारीरिक यौन स्तर से अपने आप को पार कर चुके हैं, इसलिए उन्हें डर है कि उनके बच्चे भी उसी स्तर में फंस जाएंगे। लेकिन मैं तुमसे पूछता हूँ, क्या किसी ने तुम्हारे लिए मार्गदर्शन किया? तुमने खुद को फंसा लिया है और तुम्हारे बच्चे भी खुद को फंसा लेंगे, और यह दूसरी और तीसरी पीढ़ियों में दोहराया जाएगा और इसी प्रकार आगे बढ़ाया जाएगा। लेकिन क्या यह संभावना नहीं है कि अगर तुम्हारे बच्चों से बात की जाए, उन्हें शिक्षित किया जाए, तो वे अपनी ऊर्जा को अपशिष्ट रूप से खोने से बचा सकते हैं? वे अपनी ऊर्जा को संजीवनी दे सकते हैं और उन्हें उसे परिवर्तित कर सकते हैं। हम सभी ने कोयले को कई बार देखा है। वैज्ञानिक कहते हैं कि कुछ हजार वर्षों के दौरान कोयला हीरे में परिणाम हो जाता है और कोयले और हीरे के बीच कोई रासायनिक या संरचनात्मक अंतर नहीं है। हीरा केवल कोयला ही है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि यौनता कोयला है, जबकि ब्रह्मचर्य ब्रह्मचर्य हीरा है। ब्रह्मचर्य यौनता का एक रूप है, ब्रह्मचर्य यौनता का परिणाम है। ब्रह्मचर्य कोयला है, लेकिन उसने एक निश्चित प्रक्रिया को अनुभव किया है। और मुझसे विश्वास रखें, इन दो अत्यंतों के बीच कोई शत्रुता नहीं है। कोई भी यौनता का शत्रु कभी भी ब्रह्मचर्य नहीं बन सकता है। ब्रह्मचर्य या सेलिबेसी से हम क्या मतलब करते हैं?
यह ब्रह्मा की चर्या है, यह परमात्मा के साथ संयोजन है। यह दिव्य अनुभव की, भगवान के अनुभव की साक्षात्कार है। और चेतन समझ का उपयोग करके अपनी यौन ऊर्जा को इस मार्ग पर ईश्वर की दिशा में दिशा निर्देशित करना संभव है। कल मैं आपसे बात करने का इरादा कर रहा हूं कि कैसे काम के अनुभव को रामा प्रकाश का में समरूपित किया जा सकता है। मैं चाहता हूं कि आप सावधानी से सुनें ताकि कोई भ्रांति न हो। और जो भी सवाल मन में उत्पन्न होते हैं, कृपया उन्हें मुझसे पूछें। उन्हें मुझसे लिखित में भेजें ताकि मैं आपको इन पर कुछ ही दिनों में सीधे और सीधे बातचीत कर सकूं। जो कुछ भी सवाल आपके मन में उत्पन्न होते हैं, उन्हें छुपाने की कोई आवश्यकता नहीं है। सत्य को छुपाने का कोई कारण नहीं है। इससे भागना का कोई मतलब नहीं है। सत्य सत्य है, चाहे हम उसे देखें या नहीं। केवल वे लोग धार्मिक होते हैं जो सत्य का सामना करने का साहस रखते हैं। जो कमजोर और कायर है, जो जीवन के तथ्यों का सामना करने के लिए पुरुष ही नहीं होते हैं, उन्हें कभी धार्मिक बनाया नहीं जा सकता है। आने वाले दिनों में मैं आपसे अपने विषय को विचार करने के लिए आमंत्रित करता हूँ। उस पर आपके वृद्ध दर्श संतों से चर्चा करने की उम्मीद नहीं है और शायद तुम्हें ऐसी वार्ता सुनने का आदान प्रदान भी नहीं हो। तुम्हारे मन में भय की प्रतिक्रिया हो सकती है, लेकिन मैं तुमसे धैर्य रखने और सुनने की पुनः आ पाती हूँ। संभावना है कि यौनता की समझ तुम्हें अपनी आत्मा के मंदिर तक पहुंचा सकती है। यह मेरी इच्छा है। भगवान उस इच्छा को पूरा करे।
चैप्टर तीन।
ध्यान का शिखर। मैं अपनी बात एक छोटे से किस्से के साथ बहाल करता हूँ। बहुत साल पहले किसी निश्चित देश में एक युवा और प्रसिद्ध चित्रकार था। उसने निर्णय लिया कि वह एक सच्ची महान चित्र बनाएगा जो भगवान के आनंद से भरा हुआ होगा, एक ऐसा चित्र जिसमें वह आजीविका से भरा हुआ हो, एक ऐसा चित्र जिसमें व्यक्ति की आंखें शाश्वत शांति की किरणें बिखेर रही हों। और इसी तरह उसने उस व्यक्ति को खोजने का निर्णय किया जिसका चेहरा उस शाश्वत अलौकिक प्रकाश को प्रतिबिंबित करता हो। चित्रकार गांव से गांव, जंगल से जंगल घूमा अपने विषय की खोज में, और अंत में उसने एक छोटे से सपेरे को पाया जिसकी चमकती हुई आंखें थी, जिसका चेहरा और लक्षण एक स्वर्गीय घर की आशा दिखा रहा था। एक नज़र ही काफी थी कि उसे यह मान्य हो गया कि भगवान इस युवा आदमी में मौजूद थे। चित्रकार ने उस युवा सपेरे का चित्र बनाया। इस चित्र की करोड़ों कॉपियां बनी और यह व्यापक रूप से बिकी।
लोगों को महत्वाकांक्षा हुई, बस चित्र को अपनी दीवारों पर लगा सकने का सुख मिला। करीब बीस वर्षों के बाद, जब कलाकार बूढ़ा हो गया था, उसने निर्णय लिया कि वह एक और चित्र बनाएगा। उसका अनुभव उसे दिखाता था कि जीवन सब अच्छाई नहीं होता, कि शैतान भी मनुष्य में होता है। एक शैतान की तस्वीर बनाने की विचारणा बनी रही थी। अगर उसने परियोजना को पूरा किया तो फिर दो चित्र एक दूसरे को पूरक करेंगे, पूरे मनुष्य को दिखाएंगे। उसने पहले ही भगवानी की चित्र बना ली थी, अब उसने बुराई को अवतार देने का इरादा किया था। उसने एक ऐसे आदमी की खोज की जो एक आदमी नहीं था बल्कि शैतान था। उसने जुएखानों, बारों और पागलखानों की ओर रुख किया। इस विषय को नरक की आग से भरा होना चाहिए था। उसका चेहरा सभी वह है जो दुष्ट, कुरूप और क्रूर है, दिखाता हो। एक लंबी खोज के बाद कलाकार ने अंत में एक जेल में एक कैदी से मिला। उस आदमी ने सात हत्याएं की थी और उसे कुछ दिनों में फांसी की सजा होने वाली थी। उस आदमी की आंखों में नरक स्पष्ट था, उनमें घृणा फूट रही थी। उसका चेहरा वह सबसे कुरूप था जो कोई भी उम्मीद कर सकता था। कलाकार ने उसे चित्रित करना शुरू किया। जब उसने चित्र पूरा किया तो उसने अपनी पहली तस्वीर को बाहर निकाला और नए चित्र के साथ उसे तुलना के लिए रखा। कला के दृष्टिकोण से यह कठिन था कि कौन सा चित्र बेहतर था, दोनों आश्चर्यकारी थे। वह खड़ा रह गया, उन दोनों की ओर देखता रहा। और फिर उसने एक रोना सुना। उसने मुड़ा और देखा, जड़े हुए कैदी ने रोना शुरू किया। कलाकार हैरान था। उसने पूछा, मेरे दोस्त, तुम क्यों रो रहे हो? क्या ये तस्वीरें तुम्हें परेशान कर रही हैं? कैदी ने कहा, मैंने तुम सभी समय से कुछ छुपाने का प्रयास किया है, लेकिन आज मैं हार गया हूँ। आपको स्पष्ट रूप से पता नहीं है कि पहली तस्वीर भी मेरी है। दोनों चित्र मेरे हैं। मैं वही छोटा सपेरा हूँ जिससे आपने बीस वर्ष पहले पहचान किया था। मैं अपने गिरावट के लिए रोता हूँ इन बीस वर्षों में। मैं स्वर्ग से नरक, भगवान से शैतान की ओर गिरा हूँ। मुझे नहीं पता कि यह कहानी कितनी सच्ची है, लेकिन एक बात तो निश्चित है, प्रत्येक आदमी का जीवन दो पलटी स्वरूप होता है, हर किसी के लिए दो चित्र बन सकते हैं।
हर आदमी में भगवान और शैतान दोनों होते हैं। प्रत्येक आदमी में स्वर्ग की संभावना होती है और नरक की संभावना भी। आदमी में सुंदर गुलाब का माला उग सकता है, उसमें कीचड़ का ढेर भी हो सकता है। प्रत्येक आदमी इन दोनों हदों के बीच हिलता है। आदमी किसी भी हद तक पहुंच सकता है, लेकिन अधिकांश लोग अधोलोकप्रिय की ओर झुके हुए होते हैं। वे सौभाग्यशाली कुछ व्यक्ति जो शाश्वत की ओर आकांक्षा करते हैं, जो उनमें भगवानी बढ़ने देते हैं, विशेष होते हैं। क्या हम यह सच्चाई प्राप्त कर सकते हैं कि हमारे जीवन को भगवान के मंदिर बना सकते हैं? क्या हम उस चित्र की तरह बन सकते हैं जिसमें भगवान का झलक है? इस प्रश्न के साथ मैं आज की बात को पुनरारंभ करता हूँ। मनुष्य भगवान की प्रतिबिंब बनना कैसे संभव है? मनुष्य के जीवन को स्वर्ग बनाना, इसे सुगंधित, सुंदर, सामंजस्यपूर्ण बनाना कैसे संभव है? मनुष्य के लिए अमर क्या है, उसे कैसे जाना जा सकता है? मनुष्य को भगवान के मंदिर में कैसे प्रवेश कर सकता है? इस संदर्भ में जीवन के तथ्य इस सुझाव करते हैं कि हमारी सभी प्रगति अब तक उल्टे दिशा में हुई है। बचपन में हम स्वर्ग में होते हैं, लेकिन हम बड़े होते जा रहे हैं, धीरे धीरे हम नरक में पहुंचते हैं। बचपन का संसार मासूमियत और पवित्रता से भरा होता है, लेकिन हम धीरे धीरे झूठ और छल की राह पर चलने लगते हैं, और जब हम परिपक्व होते हैं तो हम बूढ़े होते हैं, केवल शारीरिक नहीं बल्कि आध्यात्मिक रूप से भी। न केवल शरीर कमजोर और अशक्त हो जाता है, बल्कि आत्मा भी हानिकारक स्थिति में गिर जाती है। लेकिन हम इसे बस स्वीकार करते हैं, हम बस इसे वहीं समाप्त कर देते हैं। लेकिन हम भी खुद को समाप्त कर देते हैं। धर्म इस प्रश्न, इस पतन, इस स्वर्ग से नरक की यात्रा से निर्विचारी है। लेकिन इस यात्रा को पलटा जाना चाहिए। यह यात्रा पुरस्कृत होनी चाहिए दुख से आनंद, अंधकार से प्रकाश, मृत्यु से अमरता की ओर। मनुष्य की आंतरिक उत्कृष्टता उसके मृत्युबद्ध से अमृत्यु तक पहुंचने की इच्छा है। यह मनुष्य की आत्मा की प्यास है। केवल अंधकार से प्रकाश तक पहुंचने के लिए, सत्य को मापने के लिए मनुष्य को अपनी ऊर्जा को संरक्षित करने की आवश्यकता है। उसे अपनी ऊर्जा को बढ़ने की अनुमति देनी चाहिए। सत्य को चढ़ने के लिए, आत्मा तक पहुंचने के लिए मनुष्य को असीम शक्ति का एक संग्रहण बनने का प्रयास करना चाहिए, तभी वह शाश्वतता की ओर पहुंच सकता है। स्वर्ग के लिए कमजोरों के लिए नहीं है। मैं दोहराता हूँ, स्वर्ग के लिए कमजोरों के लिए नहीं है।
जीवन का सत्य उनके लिए नहीं है जो अपनी ऊर्जा को बर्बाद करते हैं, जो अपने आप को शक्तिहीन और कमजोर बनने की अनुमति देते हैं। वे जो जीवन की ऊर्जाएं अपशिष्ट करते हैं, जो अंदर से बेस्वाद और शक्तिहीन हो जाते हैं, वे इस अभियान को संभाल नहीं सकते। ऊंचाइयों को चढ़ने के लिए बड़ी ऊर्जा की आवश्यकता है एक मुख्य आवश्यकता है।
ऊर्जा के संरक्षण का धर्म का।
लेकिन हम एक कमजोर, बीमार पीढ़ी हैं और इस ऊर्जा के हानि के माध्यम से हम संगठित रूप से और भी कमजोर स्थानों की ओर प्रगति कर रहे हैं। हमारी जीवन शक्ति बहा जा रही है और अंदर बचा हुआ कुछ भी नहीं है सिवाय एक सूखे कोशों के शहदी छाले का, कुछ भी नहीं बचा है सिवाय एक भयानक शून्यता के। हमारे जीवन एक दुखद निरंतर कहानी है, हानि की। हमारा जीवन बिल्कुल उत्पादक नहीं है। यह अपकर्षक स्थिति क्यों है और हम अपनी ऊर्जा कैसे खो रहे हैं? मनुष्य की ऊर्जा का सबसे बड़ा निर्वहन सेक्स है। सेक्स एक लगातार निर्वहन है और इसे बंद करना चाहिए। किसी को भी कुछ खोना अच्छा नहीं लगता, लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले कहा था, मनुष्य अपनी ऊर्जा पर बार-बार अधिक शक्ति खींचने के लिए एक अनिवार्य कारण है। सेक्स के साथ आनंदमय झलक के कारण मनुष्य को बार-बार ऊर्जा हानि करने में खिंचड़ा जाता है। सेक्स के साथ आनंदमय परमानंद की अस्थायी आनंद की वजह से मनुष्य वही चीज खोने के लिए सिर से पैर तक गिरा जा रहा है जो सब कुछ का आधार है। अगर उसी आनंद को किसी अन्य तरीके से प्राप्त किया जा सकता हो तो क्या कोई अपनी ऊर्जा को सेक्स के माध्यम से व्यर्थ करना बंद नहीं करेगा? क्या उसी अनुभव को प्राप्त करने के लिए कोई अन्य तरीका है? क्या हमें उसी उच्च अनुभव को अनुभव करने का कोई अन्य तरीका है जहां हम आत्मा के गहरे से गहरे गुफाएं समझते हैं, जहां हम अस्तित्व के सर्वोच्च शिखर को छूते हैं, जहां हमें सूक्ष्म आनंद और पूर्ण आनंद का ताजगी दिखाई देती है, जहां सभी परिभाषाएं और सभी सीमाएं विसर्ग हो जाती हैं? क्या कोई अन्य तरीका है? क्या हमें अपने आत्मा के शांत गहराइयों में प्रवेश के लिए कोई तकनीक है? क्या हमें उस सब में शांति और आनंद के शाश्वत स्रोत से एकीकरण के लिए कोई अन्य प्रक्रिया है जो हम सभी में मौजूद है? यह ज्ञान मनुष्य में एक परिवर्तन को उत्तेजित करेगा। तब वह काम से मुड़कर राम की ओर मुड़ेगा, तब उसका सफर काम से भगवान की ओर होगा। फिर एक आंतरिक क्रांति होगी, तब एक नया दरवाजा खुलेगा। यदि मनुष्य को एक नया दरवाजा नहीं दिखाया जाता तो वह वही सतत चक्कर में घूमता रहेगा और अंत में खुद को नष्ट कर देगा। लेकिन मनुष्य के पीछे की सोच के सेक्स की उसे किसी अन्य दरवाजे, किसी उच्च निर्गमन के बारे में सोचने से ही रोका है।
और उसके जीवन में एक महत्वपूर्ण और विघटनकारी कोलाहल उत्पन्न हो गया है। प्राकृतिक रूप से प्रकृति ने मनुष्य को केवल एक दरवाजा, वह सेक्स का, संपन्न किया है, लेकिन शताब्दियों से नीचे के उपदेशों ने उस दरवाजे को ठंडा कर दिया है, उस छोड़ा है। कोई पर्याप्त निर्गमन के अभाव में मनुष्य के अंदर की घूमती हुई ऊर्जा अव्याहत करती है और और बार बार ऊपर धकेलने का प्रयास करती है, उसकी व्यक्तित्व को विघटित करती है, उसे पतन कराती है, उसे एक न्यूरोटिक में बदल देती है। और इस विघटित न्यूरोटिक मनुष्य यहाँ तक कि प्राकृतिक दरवाजे का उपयोग भी नहीं कर सकता है और अंदर से ऊर्जा की आवृत्ति उसके अस्तित्व के दीवारों और खिड़कियों को तोड़ देती है। इसके परिणामस्वरूप यह उबलता है और मनुष्य गिरता है और अपने सिर को टूटता है, ठोकरें लगाता है और अपने हाथ और पैर तोड़ देता है, क्योंकि यह प्राकृतिक दरवाजे द्वारा बंद किया गया है और अद्भुत दरवाजा अब तक नहीं खुला है, इसलिए मनुष्य की यौन ऊर्जा अप्राकृतिक बाहिकों के माध्यम से बह निकलती है। यह मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण घटना है। अब तक कोई नया दरवाजा नहीं खुला है और पुराना दरवाजा अब पहले से ही बंद है। इसी कारण मैं सेक्स के पारंपरिक उपदेशों के खिलाफ दृढ़ रूप से हूँ। यह पुराने उपदेशों की वजह से है कि सेक्सुअलिटी मनुष्य में ही बढ़ी है और इसने केवल विकृत होना भी बना लिया है। उपाय क्या है? क्या कोई अन्य विकल्प नहीं है? आइए स्थिति को ध्यानपूर्वक देखें। संभोग के क्षण में जो सच्चाई है उसमें दो तत्व होते हैं, अहंकारहीनता और अकालता। समय ठहरता है और अहंकार वाष्प हो जाता है। अहंकार के अभाव और समय के ठहरने के कारण व्यक्ति को अपने आत्मा का स्पष्ट दृष्टांत होता है, अपने वास्तविक आत्मा का। लेकिन वह महिमा क्षणिक है और फिर हम वही पुरानी रुट में हैं। और इस बीच हमने एक बड़ी मात्रा में ऊर्जा खो दी है। मन उस प्रकाश के लिए विरक्त है, मन उसे फिर से पकड़ने के लिए लालसा करता है, लेकिन वह प्रकाश, वह अनुभूति इतनी क्षणिक है कि हमने उसे हल्के से ही देखा है जब यह गायब हो जाता है। फिर जो बचता है वह एक इच्छा है, एक मनिया है, उस अनुभव को फिर से प्राप्त करने की एक गहरी चिंता है। उसके जीवन के पूरे क्षेत्र में बार बार मनुष्य उस क्षण, उस उत्कृष्ट अनुभव को पकड़ने का प्रयास करता है, लेकिन यह कभी भी ठहर करने के लिए, अंतर्निहित आत्मा के सार को पहुंचने के लिए दो तरीके हैं, सेक्स और ध्यान।
उत्तम चेतना प्राप्त नहीं है।
सेक्स प्रकृति द्वारा प्रदान किया गया दरवाजा है। सेक्स प्राकृतिक पथ है, पशुओं को होता है, पक्षियों को होता है, पौधों को होता है, मनुष्य को होता है।
जब तक मनुष्य प्रकृति के दरवाजे का लाभ लेता है, वह पशुओं के ऊपर नहीं है, वह पशुओं के ऊपर नहीं उठ सकता है। उस दरवाजे तक उनका पहुंचना उनके लिए भी संभव है। उस दिन को मनुष्य का माना जा सकता है जब उसे एक नया दरवाजा मिलता है, उसमें मानवता का उदय होता है। उससे पहले हम मनुष्य नहीं हैं, उससे पहले हमारा केंद्र पशुओं के केंद्र, प्रकृति के केंद्र से मेल खाता है। जब तक हम इससे ऊपर उठते हैं, जब तक हम इससे पार करते हैं, हम सचमुच पशुओं के स्तर पर हैं। उपस्थिति में हम मनुष्य हैं। हम मनुष्यों की भाषा बोलते हैं, लेकिन अंदर केंद्र में हम पशुओं की तरह हैं और हम इससे अधिक नहीं हो सकते हैं। यही कारण है कि हमारे अंदर का पशु पहली उपलब्ध अवसर पर उगलता है। भारत और पाकिस्तान के गठन के समय हाहाकार के दौरान हमें यह जानकर पता चला कि मनुष्य के मुखौटे के पीछे एक मांसाहारी पशु छिपा हुआ है। हमें यह पता चला कि मस्जिदों में नमाज पढ़ने वाले और मंदिरों में गीता का पाठ करने वाले लोग किस प्रकार की कार्यों को कर सकते हैं। वे लूटते हैं, वे कत्ल करते हैं, वे बलात्कार करते हैं। वही लोग जिन्हें पहले दिन मंदिरों और मस्जिदों में पूजा करते हुए देखा गया था, उन्हें बाद में सड़कों में बलात्कार करते हुए देखा गया। उनके साथ क्या हो गया था? जब कभी भी कोई अवसर होता है कि व्यक्ति अपने दायित्वों को छोड़ दे और जो पशु सदा तैयार रहता है, वह उसके आगे बढ़ता है। पशु हमेशा मुक्ति के लिए बेचैन होता है और मन हमेशा तनावमय होता है, इस पशु को नियंत्रित करने में, इसे जबरदस्त करने में। भीड़ में, समूह में व्यक्ति को अपने ग्रहित व्यक्तित्व को छोड़ने का अवसर मिलता है और अपना विस्मृत बनाने का साहस। भीड़ में वह खुद को भूल जाने का साहस बनाता है, अपनी वास्तविक पहचान को भूलने का साहस। पशु मुक्त किया जाता है। एक व्यक्ति के रूप में कोई भी व्यक्ति एक से अधिक पाप करता है जितना कि वह एक भीड़ में करता है। एक अकेले व्यक्ति को पहले सोचना पड़ता है कि वह क्या करने वाला है, उसे चिंता होती है कि दूसरे उसे पशु कहेंगे। लेकिन बड़ी भीड़ के बीच एक व्यक्ति अपनी पहचान खो देता है, उसे किसी की पहचान की भी चिंता नहीं होती है। फिर वह भीड़ का हिस्सा है, फिर वह वह करता है जो उसके चारों ओर के लोग कर रहे हैं।
और वह क्या करता है? वह पत्थर फेंकता है, आग लगाता है, बलात्कार करता है। भीड़ का हिस्सा बनकर वह अपने पशु को मुक्ति का अवसर पाने का मौका देता है। और इसीलिए हर पाँच से दस साल में मन युद्ध के लिए बेचैन है, इसीलिए वह हमेशा इंतजार में है, उम्मीद कर रहा है कि कहीं दंगा हो। यदि यह हिंदू मुस्लिम समस्या के तहत हो तो उसके लिए ठीक है, यदि नहीं तो गुजराती मराठी कारण भी उसके उद्देश्य को सही करेगा। यदि गुजराती और मराठी दंगा करने के लिए परिपक्व नहीं है तो हिंदी बोलने वाले और गैर हिंदी बोलने वाले लोगों के बीच संघर्ष उसकी इच्छा को पूरा करेगा। उसको बहाना चाहिए, कोई भी बहाना, अपने अतृप्त पशु को मुक्त करने के लिए। मनुष्य में पशु को निरंतर बंधन से परेशान हो रहा है, यह बाहर निकलने के लिए होड़ मचा रहा है। लेकिन जब तक यह पशु नष्ट नहीं होता, नष्ट नहीं होता, तब तक मानव का चेतना कभी भी पशुता से ऊपर नहीं उठ सकता है। हमारी प्रकृति, हमारी जीव शक्ति, हमारी ऊर्जा का केवल एक सरल निर्वाहक है, और वह निर्वाहक है सेक्स। उस चैनल को मुहर लगा देना समस्याएं बना देगा, इसलिए उसे मुहर लगाने से पहले एक नया दरवाज़ा खोलना बहुत महत्वपूर्ण है ताकि ऊर्जा को एक नदीरेक्टन में बहा जा सके। यह संभव है, लेकिन यह अब तक नहीं हुआ है क्योंकि दबाव बदलना से बहुत आसान है। एक चीज को ढकना, उस पर बैठना, उससे निपटना, उसे बदलने से आसान है क्योंकि इसके लिए साधना, एक स्थिर ध्यानाभ्यास की कठिनाई है। इसलिए हमने सेक्स की आंतरिक दबाव का चयन किया है। इसी के साथ हम यह भूल जाते हैं कि दबाव द्वारा किसी चीज को नष्ट किया नहीं जा सकता, बल्कि यह प्रतिक्रिया के रूप में मजबूत होता है। हम यह भी भूल जाते हैं कि कुछ को दबाने से हमारी आकर्षण उसके प्रति बढ़ जाती है। जिस चीज को हम दबाते हैं वह न केवल हमारे चेतना का केंद्र बन जाती है, बल्कि वह हमारी अधीर अवस्थाओं की भी गहरी श्रोतियों में डूब जाती है। हम इसे अपने जागरूक घंटों के दौरान दबा सकते हैं, लेकिन रात को यह हमारे सपनों के माध्यम से छाया रहता है। अंदर यह इंतजार कर रहा है सबसे छोटे से सुने पर चलने के लिए। दबाव मनुष्य को किसी भी चीज से मुक्त नहीं करेगा, बरलों में इसकी जड़ें उसकी अधीर अवस्थाओं में गहरी जाएंगी और उसे उसके परिणामस्वरूप फंसा देगी।
सेक्स को मिटाने की कोशिश करते हुए मन ने खुद को उलझा लिया है, उसने खुद को फंसा लिया है। यद्यपि पशुओं की निर्धारित सीमाएं और अवधियां होती हैं, मनुष्य की नहीं होती। मनुष्य पूरे वर्ष के दौरान प्रति घंटे सेक्स कर सकता है, बिना किसी अपवाद के। कोई भी पशु इस स्तर से सेक्स करने के लिए नहीं बना है जैसा कि मनुष्य है। पशुओं के लिए इसका एक विशिष्ट समय होता है, एक काल, यह आता है और जाता है। और फिर एक पशु उसके बारे में कभी नहीं सोचता। लेकिन देखिए कि मनुष्य के साथ क्या हो रहा है। जिस चीज को मनुष्य ने दबाने की कोशिश की है, उसे उसके जीवन के दौरान बाहर निकलता है। यह एक सदैव सक्रिय ज्वालामुखी है। क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि कोई भी पशु सभी समय सेक्स करने के लिए नहीं है, लेकिन मनुष्य हर स्थिति में सेक्स की ओर मुख। सेक्सुअलिटी मनुष्य के अंदर धूम्रपान करती है, जैसे कि सेक्स ही जीवन का सब कुछ हो। यह परिवर्तन कैसे हुआ है? यह आपदा कैसे आई है? इसका कोई इस्तीना क्यों नहीं हुआ है? किसी पशु के साथ ऐसा क्यों नहीं हुआ है? इसका कारण एक ही है, मनुष्य ने सेक्स को दबाने के लिए अपनी सबसे बड़ी कोशिश की है और इसने उसके व्यक्तित्व में समान मात्रा में फूटा है। और सोचिए कि हमने सेक्स को दबाने के लिए क्या कुछ किया है। हमें इसके प्रति अपमानजनक दृष्टिकोण को विकसित करना पड़ा है, हमें इसे अपमानित करना पड़ा है, हमें इसे गालियां देनी पड़ी है। हमें कहना पड़ा है कि यह पाप है, हमें कहना पड़ा है कि वे जो सेक्स का आनंद लेते हैं वे निकृष्ट हैं, उन्हें नीचा देखा जाना चाहिए। हमें इसे दबाने के लिए अनगिनत अपमानजनक नाम उत्पन्न करने पड़े हैं ताकि हम इसे नियंत्रित करने का तरीका साबित कर सकें। लेकिन हमने कभी भी चिंता नहीं की कि ये अपमान और आपत्तियां आखिरकार हमारी पूरी प्रवृत्ति को विषाक्त कर देंगी। नीचे तात्कालिक है। नीत्शे ने एक बहुत ही अर्थपूर्ण कथन किया था। उन्होंने कहा था कि यदि धर्म ने सेक्स को जहर देकर मरा करने का प्रयास किया है तो सेक्स मरा नहीं है, बल्कि यह अभी भी जिंदा है और जहर से भरपूर है। यह अच्छा होता कि यह मर जाता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, यह जहरील हो गया, लेकिन फिर भी जिंदा रहा। उपकरण गलती से हुआ। हमारे आसपास जो सेक्सुअलिटी है वह जहरील सेक्स की सारांश है। सेक्स पशुओं में भी है क्योंकि सेक्स जीवन का स्रोत है, लेकिन सेक्सुअलिटी केवल मनुष्य में है। पशुओं में सेक्सुअलिटी नहीं है।
एक पशु की आंखों में देखें, वहां आप लालसा नहीं पाएंगे। लेकिन यदि आप किसी मनुष्य की आंखों में देखें तो आप में केवल लालसा ही देखेंगे, केवल सेक्स के प्रति ब्रूटल इच्छा ही देखेंगे। और इसलिए आज पशु स्वरूप है एक प्रकार से, लेकिन मनुष्य पागल दबाने वाला की अनिष्टकर्ता और दुर्गंध की कोई सीमा यौनता से मुक्त करने की पहली कदम के रूप में बच्चों, लड़कों और लड़कियों दोनों को, जैसा कि मैंने आपको कल कहा था, इस विषय में शिक्षा प्राप्त करनी चाहिए।
मनुष्य को शारीरिक या नहीं है।
इस ज्ञान को प्राप्त करने के साथ-साथ उनके बीच की कुरूप और अनैतिक दूरी को मिटा देना चाहिए। वास्तव में उन्हें बहुत करीब लाया जाना चाहिए। यह पूरी तरह से अन्य का है। मर्द और औरत बिल्कुल अलग-अलग प्रजातियां बन गए हैं। उनके बीच के इस अलगाव, इन उन्नतिकृत खांचों को देखकर मुश्किल होता है कि पुरुष और स्त्री एक ही प्रकार के हैं, कि वे दोनों मानव जाति का हिस्सा है। अगर लड़के और लड़कियां घर में बिना कपड़ों के मुक्त रूप से घूम सकते थे जब चाहे, तो यह बड़ी उच्चिष्ट और अनैतिक जिज्ञासा को फूलने से पहले ही इसे कुचल देता। हम पहले से ही अच्छी तरह से जानते हैं कि बच्चों के इस संबंध में जिज्ञासा कैसे दिखती है। देखें कैसे सभी सभी शिक्षित लोगों के बच्चे डॉक्टर खेलने में रुचि रखते हैं। और फिर मैं आश्चर्य करता हूं कि आपको पता है कि अमेरिकी समाज के एक सेगमेंट ने एक नई आंदोलन की शुरुआत की है, सभी धार्मिक लोगों ने। उनका लक्ष्य है कि कुत्ते, बिल्ली, घोड़े और अन्य पशुओं को नंगा बाहर नहीं ले जाया जाए, उन्हें सड़कों पर ले जाने से पहले उन्हें बांधा जाए। इसके पीछे की विचारधारा यह है कि बच्चे अगर नंगे पशुओं को देखते हैं तो उन्हें क्षति हो सकती है। हंसी की बात है कि एक बच्चे को एक नंगे पशु को देखकर क्षति हो सकती है, लेकिन फिर भी वे एक संघ बना रहे हैं ताकि सड़कों पर नंगे पशुओं को रोका जा सके। देखो कितनी बातें की जा रही है मानवता को बचाने के लिए। इन कहे जाने वाले उद्धारकों के रूप में वे व्यक्तियां हैं जो मानव को नष्ट कर रहे हैं। क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि जानवर कितने आश्चर्यजनक और सुंदर होते हैं, यहाँ तक कि वे बिना कपड़ों के भी। उनकी नग्नता में भी वे मासूम, सीधे और सादे होते हैं। आप कभी भी जानवर को नग्न नहीं समझते हैं और आप कभी नहीं देखेंगे कि जानवर नग्न है जब तक आप अपनी नग्नता को अपने अंदर छुपा रहे हैं। लेकिन वे लोग जो डरे हुए हैं और वे लोग जो कायर हैं, वे अपनी नग्नता के भय को कम करने के लिए कुछ भी करने की कोशिश करेंगे। इस प्रकार के उपायों के कारण मानव दिन प्रतिदिन पीड़ित हो रहा है।
मानव इतना सादा होना चाहिए कि वह नग्न, अवस्थित, मासूम और आनंद से भरा खड़ा हो सके। एक ऐसा मानव जो किसी ने नग्न खड़ा होने का संकल्प लिया, और उसी तरह हर मनुष्य को ऐसी मानसिकता को विकसित करना चाहिए जिससे वह भी नग्न हो सके। लोग, ऐसे कहलाने वाले धार्मिक लोग, कहते हैं कि महावीर ने कपड़े छोड़ दिए कि उसने वस्त्र धारण करना छोड़ दिया। लेकिन मैं इसका खंडन करता हूँ। उसकी चित्तक, उसकी चेतना इतनी स्पष्ट, इतनी मासूम बच्चे की तरह शुद्ध बन गई थी कि वह उठकर नेतृत्व में दुनिया का सामना करने के लिए नग्न हो गए। जब कुछ भी छुपाने के लिए कुछ भी नहीं बचता है, तब आदमी अपने आप को पूरी तरह से उजागर कर सकता है। आदमी खुद को इसलिए ढकता है क्योंकि उसका महसूस है कि उसके अंदर कुछ ऐसा है जो छिपाया जाना चाहिए। लेकिन जब छुपाने के लिए कुछ नहीं बचता है तो कपड़े पहनने की आवश्यकता नहीं है। उस प्रकार की दुनिया की बड़ी आवश्यकता है जहां प्रत्येक व्यक्ति इतना निर्दोष, मानसिक रूप से पवित्र और शांत होगा कि वह अपने कपड़े छोड़ सकेगा। यहाँ अपराध कहाँ है? नग्न होने में क्या खतरा है? यह एक विभिन्न मामला है अगर कपड़े अन्य कारणों के लिए पहने जा रहे हैं, लेकिन यदि वे केवल अपनी नग्नता के भय के कारण पहने जा रहे हैं तो यह अवमानजनक है। नग्नता के भय के कारण कपड़े पहनना एक अधिक नग्नता की ओर संकेत करता है, एक दूषित मन का प्रमाण है। लेकिन आज हम कपड़े पहनते हुए भी अपने को दोषी महसूस करते हैं, जैसा कि हमने अपनी आंतरिक नग्नता की अस्तित्व को अब तक मिटा नहीं पाया है।
भगवान
इतने बच्चे बन गए हैं। उन्होंने बहुत आसानी से मनुष्य को कपड़ों के साथ बना सकते थे। यहाँ तक कि मैं कपड़ों के पहने जाने के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन मैं यह कहने में कोई हिचकिचाहट नहीं करता कि बस नंगापन से डर के आलम में पहने जाने वाले कपड़े नंगापन को ढंकते नहीं हैं, बल्कि इसे खोलते हैं। यह अनैतिक नंगापन की अज्ञातता है और पदार्थमान है, और यह जागरूकता एक लंबे सामाजिक परंपरा द्वारा निर्णयित की गई है। व्यक्ति कपड़े पहनकर नंगा लग सकता है और एक नंगा व्यक्ति कपड़े पहने हुए दिख सकता है। क्या इस बिंदु पर और विस्तार से चर्चा करना आवश्यक है बाद में, जब मर्दों और औरतों के लिए आधुनिक छोटे कपड़े हैं? यह इच्छा को लूटने और शरीर को दिखाने की असंतुष्ट इच्छा का परिणाम है। यदि मर्द और औरतें एक दूसरे के शरीरों से परिचित होते तो कपड़ों का स्वभावत केवल शरीर की सुरक्षा करने के अलावा कोई अन्य कारण नहीं होता। लेकिन उफाना आजकल कपड़े सेक्स को उत्तेजना के लिए डिजाइन किए जाते हैं।
मनुष्य की सभी वस्त्र विपश्चिति कहाँ जा रही है, जब कपड़े अब कपड़े नहीं हैं, बल्कि सेक्स के लिए सहारा है। इसी कारण मैं बच्चों को एक निश्चित आयु तक नंगे रहने की सिफारिश करता हूँ। उन्हें यह समझना चाहिए कि कपड़ों की आवश्यकता कुछ अन्य से है, सेक्स के अलावा। इसके अलावा नंगापन का अवधारण एक अभिज्ञान मन के लिए एक व्यक्तिगत है। एक साधारित दिमाग, एक मासूम दिमाग के लिए नंगापन अपमानजनक नहीं होता, इसमें अपनी खूबसूरती है। लेकिन अब तक मनुष्य ने जहर पर पाला था और समय के साथ साथ यह जहर उसके अस्तित्व के एक से दूसरे ध्रुव से फैल गया है। इस परिणामस्वरूप हमारा नंगापन के प्रति दृष्टिकोण पूरी तरह से अनैतिक है। जब मैंने पहली बार इस विषय पर भारतीय विद्या भवन ऑडिटोरियम में हुई पहली मुलाकात में इस बारे में बोला, एक महिला मेरे पास आई और कही, मैं बहुत बेचैन हूँ। मैं बहुत तुम पर गुस्सा हूँ। सेक्स एक अश्लील विषय है। सेक्स पाप है। तुमने इस पर इतनी बात क्यों की? मुझे वास्तव में सेक्स घृणा है। अब देखिए, यह महिला सेक्स की घृणा करती है, हालांकि वह एक विवाहित महिला है जिनके पास पुत्र और पुत्रियां हैं। वह उस पति को कैसे प्यार कर सकती है जो उसे सेक्स की ओर प्रवृत्त कर रहा है? वह कैसे उन बच्चों को प्यार कर सकती है जो सेक्स के परिणामस्वरूप पैदा हुए हैं? उसका जीवन के प्रति दृष्टिकोण विष से ग्रस्त है, उसका प्यार विषाक्त रहेगा। और इसलिए इस महिला और उसके पति के बीच एक मौलिक और गहरा अंतर होना स्वाभाविक है। उसके और उसके बच्चों के बीच एक कंटे की बाड़ भी होगी क्योंकि उसके लिए ये अपराध के फल हैं। उसके और उसके पति के बीच का संबंध पापमुक्त है। उसे यहाँ वहाँ अज्ञात अपराध कम्प्लेक्स से पीड़ित होता है जहाँ सेक्स की बात होती है। क्या कोई पाप के साथ समर्थन कर सकता है? जो लोग सेक्स की निंदा करते हैं वे सभी के विवाहित जीवन को उलझा देते हैं। सेक्स के खिलाफ इस विपरीत दृष्टिकोण ने किसी भी प्रकार की मुक्ति प्रदान करने के बजाय गहरे अपहारकारी प्रभाव पैदा किया है। एक आदमी जो अपनी पत्नी और उसके बीच अदृश्य बैरियर के साथ मिलता है, वह कभी भी उसके साथ संतुष्ट महसूस नहीं कर सकता है। वह अन्य महिलाओं की तलाश में चलेगा, वह वेश्याओं के पास जाएगा। अगर उसने घर पर पूर्ण संतुष्टि प्राप्त की होती तो सभी महिलाएं उसके लिए बहन और माएँ हो सकती थी, लेकिन इसकी अभावता के कारण अब वह सभी महिलाओं को संभावित पत्नियों के रूप में देखेगा, हमेशा कुछ के पीछे। यह स्वाभाविक है, यह होना ही था।
उसे वहां खुशी, उत्कृष्टता और शांति के साथ आशीर्वाद मिलना चाहिए था, लेकिन उसे वहां जहर, घृणा और पाप की बातें मिलती है। उसकी मौलिक आवश्यकताएं घर पर पूरी नहीं होती और इसलिए वह हर कोने-कोने में संतुष्टि की तलाश करता है। और व्यक्ति ने उन मौलिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए क्या-क्या आविष्कार किए हैं। यदि हम उन सभी उपायों की सूची बनाने का प्रयास करें तो आप चौंक जाएंगे। मनुष्य ने बहुत सी तकनीकें बनाई हैं, लेकिन उसने कभी मौलिक कमी पर ध्यान नहीं दी है। अब वह जो प्रेम का सागर था, वह अब एक सेक्स का तालाब बन गया है और तालाब में जहर है। और जब इसमें पाप, जहर की अछूत, उसमें अनावश्यक अवसंगता भी है, तो यह दोषी पहुंचता है, उनके साथ जीवन की किसी भी विकास की संभावना को समाप्त कर देता है।
जैसा मुझे समझाया जाता है।
अगर पति और पत्नी सहमति और समझदारी से सेक्स को महसूस करने का प्रयास करें, एक दूसरे के प्रति पवित्र आनंद भाव के साथ, किसी भी उदासी के भावना के साथ बिना, तो उनका रिश्ता परिवर्तित, उन्नत हो सकता है। और इसके बाद यह संभावना है कि पत्नी, वही पत्नी मौजूद होगी, लेकिन वह माँ के रूप में होगी। मैंने सुना है कि गांधी की पत्नी कस्तूरबा एक बार गांधी जी और उनके समूह के साथ सीलोन गई थी। उनके स्वागत भाषण में मेजबान ने कहा कि वे कितने भाग्यशाली हैं कि गांधी जी की मां की मौजूदगी से सम्मानित हो रहे हैं, जो गांधी साहब के साथ इस यात्रा पर है और उनके बगल में बैठी हुई है। गांधी जी के सचिव को हैरानी हुई। यह उसकी गलती थी, पहले ही उसे समूह के सदस्यों को आयोजकों से पहले परिचित कर देना चाहिए था। लेकिन फिर तो बहुत देर हो गई थी। गांधी जी पहले ही माइक के सामने थे और उन्होंने अपना भाषण शुरू कर दिया था। सचिव डरता था कि उसको बाद में गांधी जी से कितनी आलोचना मिलेगी, लेकिन उसे नहीं पता था कि वह महिला जो पत्नी से मां में परिणाम हो सकती।